Hi everyone, मैं हूँ आपकी श्रदादीदी and welcome to अपना college, आज की वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं HTML को जिसमें level 1 से लेकर, यानि basic level से लेकर advanced level, pro level तक हम पूरे HTML को पढ़ रहे होंगे, तो अगर आप वो student है जिनको बिलकुल भी coding, programming, development नहीं आती है, तो इस वीडियो के अंदर इंपोर्टेंस क्या होती है, HTML को actually use कैसे करते हैं, website बनाने की आपकी जर्नी की बहुत अच्छी शुरुआत यहां पर हो रही होगी, साथ के साथ इस वीडियो को हमने चार लेवल में डिवाइड किया और चारो लेवल को complete करने के बाद आप एक pro programmer बन जाएंगे HTML में, साथ क साथ programming के साथ साथ जो भी codes हमने लिखे होंगे, या जो भी notes हमारे बने होंगे, वो सारे की सारी चीजें description box में available होंगी, जिनको आप कभी वी अपनी revision के लिए use कर सकते हैं, अब इस वीडियो को देखने के लिए हमें दो basic चीजों की जरूरत है, वो है कि लाप टॉप और सा साथ के साथ बहुत सारा excitement, जो भी चीज आपको पसंद आए, जो भी चीज मैने बोली हो वीडियो के अंदर उसको मुझे नीचे कॉमेंट करके बताना, और अगर ऐसी कोई चीज है जो आपको लगता है कि मुझे आगे की वीडियो में अडिशनली कवर करनी चीए, उसके ब अब है, अब है, लाई आउक आई को умेड है, अब है, अब है, बहुत सारी टेक्स अधिटर्स क॥ा अग्जिस्ट करते है इसके अंदर दो-तीन तरीके के टेक्स अधिटर्स होते हैं, एक वो जो हम अपने सिस्टम पर चला सकते हैं, को अब अबाए हुते हैं, कुछ हमारे जैसे आप style and formatting वगेरा कर सकते हैं, इसमें images and media है, जैसे आप जैसे HTML कोड सेव करेंगे, उसको आप preview करके देख सकते हैं, कुछ plugins या कुछ third party integrations वगेरा भी आपको मिल जाएंगी, कुछ fonts वगेरे मिल जाएंगी अपने HTML कोड को और बेटर बनाने के लिए, and इसके अंदर आप एडिटिंग वगेरा भी कर सकते हैं, अब इसमें सर्फ HTML नहीं, आप नॉर्मल इसको टेक्स वगेरा लिखने के लिए भी यूज कर सकते हैं, तो simply website पर जाना है, वहाँ पर एक basic form है, उसको फिल कर सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं, and you can use it completely freely on your system, दूसरा एक टेक्स इडिटर है, UltraEdit के नाम से, जिसमें प्रोफेशनल लोगों के लिए काफी सारी फीचर अवैलेबल हैं, so if you are a professional developer, जो सोच रहा है कि HTML तरफ वो जारे हैं, आप फ्रीलांसिंग वायर अगरते हैं, आप वेब डेवलमें में अपनी प्रोफेशनल जर्नी की शुरुआत करे है तो इस इस पाइड सौफवेर जिसमें जाकर आप इसके फीचर जोएं चेक आउट कर सकते हैं, इसके अंदर आपके पास code हाइलाइटिंग जैसे कुछ चीज आजाएंगी, code templates आपको दिख जाएंगे, CSS color swapping आजाएगी, इंटेग्रेट कर सकते हैं, इसको आपने SSH के साथ FTP integration भी पॉसिबल है, SFTP integration भी पॉसिबल है, तो वो tools and technologies जो अपके professional development experience को और जादा बेटर कर देंगी, वो सारी functionalities इसमें आपको मिल जाएंगी, and in fact, even if you are using it for a personal project, you can just try out the 30-day trial period, उसको आप एक ट्राय कर लो, and उसके बाद इसके बाद यू लाइक तो आप किसी freelancing project या किसी paid internship वगेरा के लिए आप इसको यूज कर सकने हैं, तो ये दो text editors होगे HTML के लिए, लेकिन अपने video के लिए हम इस्तमाल करने वाले हैं, visual studio code, यानि VS code का, अब जब भी हमें a program, code लिखना होता है, तो हमें a code editor की ज़रूरत पढ़ती है, तो HTML का code लिखने के लिए, हम visual studio, यानि VS code नाम के code editor का इस्तमाल करेंगे, code editors को इम इमाजन कर सकते हैं, कि वो इक notebook की तरह है, जिसे notebook के अंदर हम different different चीजें लिखा करते हैं, वैसे ही, जब भी हमें code लिखना होता है, तो उसके लिए code editor का हमें इस्तमाल कर लेते हैं, जिसके साथ काफी सारे resources, काफी सारी चीजें है useful चीजें जो में मिल जाती है, अब HTML का code वैसे तो आपने school में अगर कभी HTML पढ़ा होगा, तो आप देख रहे होंगे कि notepad में भी लिख सकते हैं, यानि आपके computer system में जो notepad की files बनती है, dot txt से file बनती है, उनकी जगे आप dot html वाली files बनागर भी HTML लिख सकते हैं, पर code editor जो है, हमें काफी सारी external functionality देगा, साथ के साथ शुरुआत से हम आपका environment प्रिपेर करा देंगे कि आगे जाकर अगर आपको projects करने जिन projects को में इस वीडियो में डिस्कस कर रहे होंगे, या फिर आपको खुद का अपना कुछ बिल्ड करना है, आगे जाकर एक website बिल्ड करनी अब VS Code Microsoft की तरफ से freely available है, तो इसको कोई भी जाकर इस्तमाल कर सकता है, तो सबसे पहले इसको डाउनलोड करने के लिए हम सर्च करेंगे इंटरनेट पर डाउनलोड, VS Code, तो यह फर्स्ट जो लिंक आएगा, इस पर हमें चले जाना है, यहां पर साइट भी में बता देती code.visualstudio.com slash download, अब इसमें काफी सारे option आगे हैं, अब आप Windows machine पर हैं, Windows 7, 8, 10, 11 पर, तो यहां पर आप अपने system के हिसाब से, कि 64-bit system है, तो कौन सा डाउनलोड करना है, 32-bit है, तो कौन सा डाउनलोड करना है, मोस्ली लोगों का 64-bit system होता है, तो इसको आप यहां पर क्लिक क अगर आप Linux पर हैं, तो उसके हिसाब से आप डाउनलोड कर सकते हैं, अब जब भी आप Windows के लिए डाउनलोड करेंगे, तो बीच में काफी सारे चेक बॉक्से हमारे लिए आएंगे, हमें क्या करना है, इन सारे के सारे चेक बॉक्से को टिक कर देना है, जैसे ही टिक और इसको अब हम first time खोल सकते हैं, तो अगर website के front end की बात करें, तो उसके तीन पार्ट होते हैं, सबसे पहले उसमें होता है हमारे लिए HTML, फिर CSS, फिर JS, HTML वो पार्ट है जो हमारी website के लिए एक structure बनाता है, structure किस तरीके से की button कहां पर होना चाहिए, या हमें कोई paragraph लिखना ह अपने page के उपर, तो वो कहां पर placed होना चाहिए, जिसे इस website के अंदर HTML ने बताया है कि download visual studio code उपर लिखा होना चाहिए, उसके नीचे यह सारी चीजे लिखी होना चाहिए, उसके नीचे यह सारे icons हमें दिखाने है, और फिर download के लिए हमें buttons दिखाने है, अब हो सकता है, आ हमारे पास languages आनी चाहिए, उपर Google का यह image आना चाहिए, यह सारी की सारी चीजे HTML ने बताई है कि यह कहां कहां होनी चाहिए, तो HTML क्या करता है, एक तरीके से एक structure या layout दे रेता है, एक घर को imagine करिए, घर के अंदर कौन सा कमरा कहां पर होगा और एक कमरे के अंदर क्या क्या चीजे होगी, यह सारा का सारा जो पार्ट है वो HTML साभादता है, उसके बाद second component आ जाता है frontend का CSS, CSS क्या करता है, उस घर के अंदर दिवारों का color क्या होगा, बटन का shape क्या होगा, size क्या होगा, बटन का क्या color होगा, या फिर floor पर हमने carpet बिचा है नहीं बिचा है, वो सारी चीजे कंट्रोल करता है, यानि style वाली, CSS का मतलब होता है, cascading, style, sheets, यह वो code का part होता है, जो define करता है, कि आपका जो web page है, उसका style क्या होना चाहिए, जैसे VS code वाली site पर अगर जाएं, तो यहां पर यह सारे का सारे जो text लिखा, इसका font क्या होने वाला है, इसका font size क्या होन इसका component आजाता है हमारा JavaScript, JavaScript क्या करता है, फंक्शनालिटी डिफाइन करता है, जैसे आपने घर बना लिया, structure बना लिया, उसके अंदर कमरे आगे, उसके अंदर switches आगे, उसके अंदर light है, उसके अंदर fan है, फिर आपने यह भी डाल दिया क्यों का color क्या होगा, अब fan का सब्सक्राइब करता है, इस वीडियो को हमने चार पार्ट में डिवाइड किया है, जिनको हम लेवल्स कहेंगे, पार्ट की जगे, लेवल 1, लेवल 2, लेवल 3, लेवल प्रो, लेवल प्रो करने के बाद, आप अलमुस्ट, मतलब 100 से भी उपर, परसेंटेज वाली वो सारी चीजें, एक बार देख रहे होंगे, सीख रहे होंगे, जो किसी भी वेबसाइट को बनाने के लिए, जितनी HTML आपको आनी चाहिए, अब सबसे पहले बात करते हैं, अपनी लेवल 1 की, जिसके अंदर हम डिसक्स करने वाले हैं, अबाउट थे बेसिक्स ऑफ होती हैं, वो आ बताती है, लेयाउट बताती है, HTML is the code that is used to structure a webpage and its content, किसी भी वेबसाइट पर अगर आपको कोई भी content डालना है, और कौन सा content ऊपर आना चाहिए, कौन सी चीज नीचे आना चाहिए, वो सब डिफाइन करने, तो आप HTML का इस्तेमाल करे होंगे, जैसे, अगर हम इस वेबसाइ यह सारा का सारा जो code है, इस website का HTML का code है, तो actual में जो web pages होते हैं, websites होते हैं, वो में दिखने में तो बहुत सुंदर से लगने हैं, पर उनके जो पीछे का code है, वो code actually सुंदरता में convert हो और वो code कुछ ऐसा दिखता है, और कुछ ऐसा ही code हम इस पूरी वीडियो के अंदर जाएगा, अब जब आप इस code को कॉपी करेंगे, तो आप सोच सकते हैं कि हाँ, इस code को कॉपी करके तो मैं पूरी website रीक्रेट कर लेता हूँ, पर लॉजिकली ऐसा नहीं होता है, कुछ पार्ट्स आप कॉपी कर सकते हैं, रीक्रेट कर सकते हैं, पर completely किसी website को इस तरीके से प्लस देख सकते हैं, प्लस, यह जो arrow बाटन ऊपर स्क्रीन पर आता है, उससे हम देख सकते हैं कि किसना पार्ट कॉं से हमारे हिश से को दिया घया है, जैसे यह जो image है, इसको यह website का इतना डबा लेती है, यह जो डाउड ओन लोटवाला बाटन यह इतना पार्ट लेता है यह बड़े वाला बटन इतना पार्ट लेता है इसके लावा यह विंडोज वाला इमेज है इसका जो पार्ट है वो इतना है अब एक बॉक्स क्यू है यहां पे बॉक्स क्यू हमें बना हुआ दिख रहा है इसके बार में पढ़ेंगे कि यह कौन सा एलमेंट होता है HTML का यह व है HTML के अंदर एलमेंट किस-किस तरह के से बने हुए उनको आनलाइज भी कर सकते हैं अभी के लिए बस चोटी सी चीज एक और समझनी है कि अपना जो पेज है उसका साइज क्या है हम उसको भी आनलाइज कर सकते हैं जैसे हमारा जो यह वेबसाइट का पेज है यह हमारे है तो उस पर यह पेज कुछ ऐसा दिख रहा होगा तो डिफरेंट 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 डिवाइस के हिसाब से आपको अपने पेज को HTML पेज को कस्टमाइज कैसे करना है कौन से डिवाइस में किस तरीके से कोई चीज दिखनी चाहिए वह भी आप स्पेसिफाई कर सकत हैं जब भी कोई अच्छी से सुन्दर सी वेबसाइट देखें जिसके बारे में आप क्यूरियस हो रहे हो यह बनी कैसे इसका कोड कैसा है तो आप पेज सोर्स पर जा सकते हैं और आप उसको इंस्पेक्ट कर सकते हैं अब बात करें HTML की तो the component used to design the structure of websites are called HTML tags यह जो हमारी website के अपर पूरा कपूरा एक डबा design हो रहा है एक icon हो रहा है image हो रही है एक button हो रहा है यह सारी की सारी चीजें HTML tags की मदद से बनाई जाते हैं HTML के अंदर एक component होता है जिसको HTML tag कहते हैं tag की help से आप different different तरीके के items जो है वो create कर सकते हैं क्योंकि अलग-अलग तरीके के tags exist करते हैं अब सबसे पहले क्या करेंगे अपनी first file create करेंगे HTML के अंदर तो उसके लिए हम अपने downloaded visual studio code पर जाना चाहते हैं अब मेरा visual studio थोड़ी कुछ चीजों से भरा हुआ है हो सकता है आपके पास इतनी सारी चीजें ना हो क्योंकि मेरा already downloaded पड़ा था हमें क्या करना है इसमें open कर अपना एक folder हम एक नया folder create करने वाले हैं उसको नाम दे देंगे HTML tutorial इसको create कर लेते हैं and इसको कर लेते हैं open अब सबसे पहले अपने VS code को खोलने के बाद इसमें हमें एक extension इंस्टाल करनी है यहां extensions वाला यह बटन इसके ऊपर हम जा सकते हैं और extension हमें इंस्टाल करनी है live server त इस पे I think around 19.6 million जो डाउनलोड हैं इसको कर लेंगे install इसको कर लिया हमने install एक बार हो सकता है अगर आपके में directly रान ना करें तो आपको बंद कर के दुबार से restart करना पड़े VS code को बड़े अब यहां फाइल वाले option में जाएंगे and अपने लिए एक folder हमने बनाई लिया था HTML tutorial जिसको हमने खोला हुए एक नई फाइल बनाएंगे इस नई फाइल को हम नाम देंगे index.html और इंडेक्स.html हमारे लिए कुल कर आगे है अब यह जो फाइल हम आप नोट पैड के ऊपर बना सकते हैं पर यहां पर अभी में दिखाऊंगी कि क्या क्या हमें extension के साथ इसकी जगे आप .htm जो है वो भी लिख सकते हैं पर यूजुली जो most popular है वो .html है क्योंकि वो updated जो वर्जन है extensions का जिसे text files को हम .txt से create करते हैं Python की files को .py से करते हैं वैसे यहां पर HTML files को .html से हमें खतम करके save करना होता है अब जो भी एक website बनती है जो भी एक software बन मतलब से HTML नहीं होता है उसके अंदर अपना एक backend भी होता है तो index.html नाम इस फाइल का रखने के पीछे logic है कि हमारा जो backend होता है उसको शुरुआत में एक homepage चाही होता है जब भी आप किसी website को खोलते है उस website का सबसे पहले homepage खुलता है जैसे for example अगर हम एक website सर्च करना चाह किसी और subpage पर यह है इसका homepage अब homepage कैसे detect करता है जब भी server जो है हमारे browser पर रेंडर कर रहा होता है page को वह detect करता है homepage को index नाम से यानि जब भी आप अपनी different different एक तो HTML फाइल होगी नहीं कोई आप बड़ा सा website बनाएंगे उसके अंदर बहुत सारी HTML फाइल होंगी तो server देख अपनी website के अंदर नहीं create की तो आपको server को अलग से जाके बताना पड़ेगा कि यह वाली दूसरी जो फाइल है यह मेरा homepage होनी वाली है लेकिन by default यह मतलब बहुत अच्छा programmers का जो है तरीका है programmers की टिकनीक है कि हम हमेशा index.html के साथ शुरुआत करते हैं उसको अपने home page की अपने HTML पेज को देखें तो इसके अंदर हम एक बार exclamation टाइप कर देंगे और जैसे आप exclamation टाइप करेंगे यह दो आपके लिए फीचर जाएंगे इसमें से सबसे पहला exclamation कुछ यहां पे settings वाला आपका तूल आपको दिखाई दे रहा है उसके बाद Emit abbreviation जैसा कुछ ल तूल किट क्या करती है आपको बहुत सारे helpful tools दे देती है जैसे अगर जैसे ही मैंने इस यह exclamation mark पर क्लिक किया वैसे ही मेरे लिए एक पूरा-पूरा HTML का sample code जो है वो खुल गया इस code को हम boilerplate code कहते है यानि इतना code तो आपको by default चाहिए ही होता है almost sub cases में जब भी आपके HTML फा चाहन मारें बस समझने वाली चीज सबसे पहले यह है कि VS code ने आपके लिए असान कर दिया कि आपको पूरा code खुझ से न याद करना है न देखना है न लिखना है हमें सिंपली जाना है इस option पर और एमिट पर हमें क्लिक करके पूरा-पूरा हमें boilerplate code मिल रहा होगा अब यह अब एक और सवाल आपके दिमांग में आया होगा कि हमने एक extension इंस्टॉल की थी live server उसको हमने क्यूं इंस्टॉल किया जैसे ही हम इस HTML को खोलेंगे न हम इधर नीचे जाकर गो लाइव में जा सकते हैं और हमारे लिए क्या होगा हमारा पूरा HTML पेज हमारे लिए खुल जा अब इक दिखना है कि यह क्या मैंने लिखा हुआ इसका क्या मतलब है सिफ देखना है अब है इसको कर लेती हूं सेफ और जैसे ही मैं वापस गई मेरे लिए hello world मेरी screen पर प्रिंटो कर आगया hello world by default वो statement होते है जो कोई भी आप नहीं प्रोग्रामिंग लाइग कुछ भी इसकी मदद से बार आपको सेव करके रिफरेश या दुबारा से ओपन नहीं करना पड़ेगा अपना वेपेज आप डिरेक्ली यहां पर कोड लिखेंगे सेव करेंगे वापस से अपने वेपेज पर जाएंगे जो खुला है और आपके लिए सारा का सारा है आउट पुट ह वो डिस्पले होकर हमें दिख जाएगा अब उपर आप नोटिस कर रहे होंगे कि यह जो है सर्वर हमारा खुल गया है और एक इंडेक्स.html नाम की फाइल जो है खुली है अब फॉर एक्जम्पल मैं इस फाइल का जो है नाम चेंज कर दूँ इसको हम कर लेते हैं और इस इसको कुछ और नाम देते हैं इसको नाम देते हैं हम इंडेक्स2.html अब इसको सेव करते हैं तो क्या इसने डिस्पले किया किन नाट गेट इंडेक्स.html यानि बाई डिफॉल्ट यह सर्वर जो है इंडेक्स.html को डून रहा है इसलिए हमेशा धान रखे कि जब अपनी जैसे हमारी किचन के अंदर कुछ डबे रखे होते हैं जिसके अंदर कुछ-कुछ मसाले होते हैं कहीं चीनी रखी होती है कहीं नमक रखा होता है तो वो डबे हमारी कंटेनर होते हैं जिसके अंदर कुछ content होता है यानि कुछ समान होता है वैसे ही जब भी हमें वेब पेज के उपर अपनी website के उपर कुछ समान डालना होता है फिर चाहे वो एक button हो गया फिर चाहे वो एक paragraph हो गया हो कोई heading हो गई हो तो उसको हम एक container के अंडर दालते हैं और इस container को हम कहते हैं HTML tag तो HTML tag is a container for some content या फिर other HTML tag या एक HTML tag के अंदर एक container के अंदर आप दूसरा container भी डाल सकते हैं जैसे मम्मी कभी करते हैं कि किचन में जगे बचाने के लिए करते हैं बड़े बबे के अंदर कोई चोटा डबबा डाल देते हैं बड़े पतिली के अंदर चोटा पतिला उसके इस तरीके का सिस्टम रहता है इसको समझने के लिए हम एक पारग्राफ टाग का एक्जाम्पल लेंगे जब भी हमें एक वेबसाइट के ऊपर कोई पारग्राफ दिखाना होता है तो हम इस तरीके की कोई स्टेटमेंट लिख रहे होते हैं इसमें यह जो फर्स्ट इनिशल चीज लिखी है यानि यह अंगिलर ब्राकेट्स और इसके अंदर जो है पी इसका मतलब होता है पारग्राफ टाग का ओपनिंग तैग इसको कहते हैं ओपनिंग तैग और इसको कहते हैं क्लोजिंग तैग के अंदर आपको यह स्लाश दिख रहा होगा अंगिलर ब्राकेट् यह अरे पी और भी डे क Garlic लिखेंगे ज And You Second पर भी पी है , यह new content लिखेंगे अरे ुनिह आई savez इन दोनिह टाग्स केंदर हम content लिखेंगे यानि Actual paragraph लिखेंगे अरे इन आ आपने पारे की पुरी चीज ज्लोजिंग 1 जिए इसे Just if the Paragraph के अंदर element क्या होता है? Tags और उनके बीच का content. जैसे अगर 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 कोड में अनलाइज करें, तो एक बार क्या करते हैं? लिखते हैं, same ये statement, this is a paragraph, तो हमारे लिखा हुआ, ये हमारा opening tag हो गया, ये हमारा closing tag हो गया, और बीच में हमने कुछ content लिख दिया है, इसको कर लेते हैं, save और इसको देख लेते हैं, screen पर, तो this is a paragraph हमारे लिखा हुआ अगया है, अब एक और चीज आपने notice की होगी, कि जैसे ही मैंने ये angular bracket P और closing bracket टाइप किया, तो मेरे लिए आपनिंग टाइग के साथ मेरा closing tag भी आ गया, तो इस तरीके की भी functionality, VS Code जैसे text editors जो होते हैं, हमें additional देते हैं, इसलिए उनको यूस करना जादा important रहता है, तो बार-बार हमें closing tags लिखने नहीं पड़ते हैं, तो HTML tag को हमने समझा कि ये container होता है, जिसके अंदर हम कुछ material डा अब अपने basic HTML page को analyze करते हैं, सबसे उपर हमने लिखा है doc type HTML, इस statement का क्या मतलब है, इस statement का मतलब है, कि हम अपने browser को बता रहे हैं, कौन से browser को, यहां पर हम Chrome का इस्तमाल कर सकते हैं, हो सकता है, आप Brave यूज कर रहे हो, या फिर Firefox यूज कर रहे हो, या फिर Safari यूज कर रहे ह है, आपके HTML के code को लेता है, और उसको web page में, website में convert कर देता है, जैसे मेरे Chrome ने क्या किया, इस पूरे के HTML के code को लिया, और उसने उसे इस web page में convert कर दिया, अब ये इतना सुंदर नहीं लग रहा देखने में, पर दीरे सुंदर हो जाएगा, इसमें अमने छोट इसी line जो है इसका type है HTML, और इस doc type से हमें पता चलता है कि HTML का कौन सा version हम इस्तेमाल कर रहे हैं, यहां पर जब हम इस तरीके से लिखते हैं, तो इसका मतलब है हम HTML 5 का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो version number 5 जो है हम इस्तेमाल कर रहे हैं इस document को लिखने के लिए, उसके बाद सेकंड चीज हम द HTML document, जैसे HTML का जो page होता है, वो पूरा को बड़ा page, एक HTML element होता है, और वो सबसे बड़ा element होता है, अब उसके अंदर आप paragraph डाल दें, कहीं बटन दाल दें, कहीं आप कोई heading डाल दें, वो सारे सब elements है, यानि बड़ा जो हमारा पूरा को पूरा web page होता है, वो खुद में एक element होता है, उसके अंदर एक tag होता है, उसके अंदर बहुत सारा content होता है, content किस तरीके से होता है, HTML tag के अंदर खुद के बहुत सारे tags होता है, वो सारा HTML page का content है, तो HTML को हम root element कहते हैं, क्योंकि यह सबसे बड़ा element है, और सबसे शुरुवाती element है, उसके बाद HTML के अंदर देख जो बस हमारे code को बता होनी चाहिए और body tag बताता है वो चीजें जो actually हमारे page पर डिस्पले होती है जिसे head के अंदर हमारे पास कुछ meta information होती है meta information यानि data about data वो information जो useful है पर हमें अपने page के ऊपर उसको display नहीं गराना जिसे हमने यहाँ पर name viewport लिगा हुआ है content device लिए यह viewport वाली जो चीज है यह basically बताती है कि आपकी जो website है वो responsive होनी चाहिए यानि अलग-अलग devices जिनकी हमने बात की थी अभी आपकी जो website है वो ipad air पर भी अच्छी दिखे आपकी जो website है वो हमारे pixel 5 पर भी अच्छी दिखे हमारी जो website है वो हमारे samsung galaxy पे भी अच्छी दिखे मतलब कहीं पर pixel फटवर ना रहे हो कहीं पर component जो है वो बहुत बढ़ा वेबसाइट काफी जादा दिजाइन होती है लाप टॉप के साफ से दिजाइन होती है तो उस तरीके से आपको देखना पड़ता है कि अप अलग-अलग devices के लिए अच्छे से website design कर रहे है इस चीज को हम responsiveness कहते है कि हमारी website responsive कितनी है कितना अच्छा response देती है जैसे हम screen का size चेंज कर देते हैं aspect ratio चेंज कर देते हैं यह जो यहां पर आपको 412 दिखाई दे रहो होगा 914 दिखाई दे रहोगा यह aspect ratio यानि दिखाता है कि हमारा screen का size कितना होने वाला है तो यहां पर यह जो viewport वाली statement है यह वाली statement यह basically हमारे html page को responsive होना यह बता रही है तो यह सार काम की information है पर यह हमारे web page पर डिस्पले नहीं होगा तो head के अंदर वह सारा पार्ट यह पर डिस्पले नहीं होगा यहां पर हम अपने html document को एक title दे सकते हैं जिसे इसको हम title दे सकते हैं my first page तो यहां पर बात करें तो यह title भी खुद में एक tag है जिसके अंदर title जो है हम उसके बाद आजाती है हमारी body हम mostly इस video के अंदर body के अंदर के सारे-सारे tags को discuss कर रहे होंगे body tag के अंदर वह सारी चीजे आती है जो data को render कराने में help करती है ब्राउजर के उपर यानि क्या क्या data मुझे वेb page पर दिखाना है वह सारा body के अंदर लिख रहे होते हैं जिसे हम इस अपने body tag के अंदर तो यह कुछ फॉर्माट रहता है किसी भी basic HTML पेज को लिखने का जब भी हम शुरुआत करेंगे यह सारी चीजे हमें लिखनी चाहिए अब इन में से कुछ-कुछ ऐसी चीजे जिनको आप हटा देंगे तो भी आपका code चल जाएगा पर वो एक optimum code नह कहीं भी advisable नहीं हो था अगर आपको professionally अच्छा करना है यह बहुत इच्छे projects बनाने जिनको resume के अंदर आप डालने वाले है और recruiter चेक कर सकता है code को तो फिर उस हिसाब से आपको properly अपना code लिखना चाहिए तो यह सारी चीजें mention करनी है अपने code के अंदर और इन सारी चीज प्राक्टिस के साथ साथ चीजें जो है अपने दमाग में automatically बैठती जाएंगी कुछ भी कहीं भी problem आती है अगर HTML को सीखने में तो online बहुत सारे resources available है और notes तो आप कभी भी खोल कर देख सकते हैं revision के लिए अब visual studio code का एक और चुटा सा वाइदा होता है कि किसी भी चीज के बारे में मतलब इस document में कुछ भी लिखा है उसके बारे में आपको और जानकारी चाहिए तो आप simply क्या कर सकते हैं वहां पर जाकर आप क्लिक करेंगे ना तो MDN का एक link आजाएगा MDN reference आजाएगी MDN क्या है Mozilla की तरफ से एक developers guide है पूरा का पूरा समें documentation है HTML का CSS का बाकी ची जैसे इसने बता दिया कि कौन-कौन से ब्राउजर में हैड जो है हम लिख सकते हैं कौन-कौन से वर्जिंज के लिखा जा सकते हैं ब्राउजर कम्पैटिबिलिटी बता दी तो उसके यूजजज एग्जम्पल्स काफी सारी चीज़ें आपको MDN पर मिल जाएगी तो साथ- पर टुटोरियल खतम कर लेते हैं उसके बाद जब खुद से प्राउजर करने जाते हैं तो साथ-साथ थोड़ी थोड़ी चीज़ें हमें एक्स्फ्लोर जरूर करनी है नेक्स्ट हम बात करते हैं कुछ कुछ पॉइंट्स की इसमें सबसे पहला पॉइंट है कि HTML टाग इस अधे बादा इस चीज़ें जाते हैं और हैं जो एक बादी टाग देखा यह वाला पार्ट हैं उपर हैड़े बादी इन दोनों जो टाग है उनका पेरेंट जो टाग होता है वो हमारा थे एलम टाग होता है तो बाई डिफॉल्ट है जो टाग हम अधारे हमारी है हुटर reference तो उसके अंदर हमारे पास कुछ content होता है और एक opening tag होता है closing tag होता है ऐसे भी tags exist करते हैं जिसमें opening closing अलग अलग नहीं होता सिफ एक single चीज आपको लिखनी होता है जैसे next line के लिए हम एक BR tag का और यह पूरा कपूरा बीयर जो है break line tag यह इतना ही लिखा जाता है इसके अंदर ना opening होती है और closing होती है बस इतना ही होता है next है some tags have no content in between जैसे हमारा BR tag हो गया we can use inspect element here view page source to edit html इसको हम कर देख लेते हैं जैसे हमारा यह html था अब हमारे लिए यह browser पर page render हो गया इसमें हम सबसे पहले करेंगे view page source तो क्या हुआ वो सारा का सारा code जो हमने फाइल में लिखा हुआ था वो सारे यहां पर लिख कर आ गया यह वाला जो पार्ट है इसको अभी के लिए ignore करना है क्योंकि यह सारा पार्ट यह नीचे आप जो script tag के साथ पार्ट देख रहे होंगे यह सारा हमारे live server ने हमारे लिए create किया है तो इसको नहीं देखना इसका रेशियो जो है चेंज कर लेते हैं यह पूरा पार्ट हमारे लिए खुल गया है अब इस कोड के अंदर हम चाहें तो एडिशनल चीजें अड़ सकते हैं जैसे यहां पर ऊपर हम एक और पार ग्राफ दाल सकते हैं new paragraph और इसमें भी हम अगर इसको कर लें save तो इस new paragraph यहां पर आ गया तो इस तरीके से हम ब्राउजर पर जाके अपना पूरा-पूरा HTML जो ले आउट है content है उसको चेंज कर सकते हैं आप यहां पर थहां अब जाए तो आपको देखेगा यहां पर जाएंगे यहां पर अवाली के अंदर Google सेर्च की जगे हम लिखने वाले हैं अपना т.षया क्या जाएंगे लिखने लीए कंड़ जस्ट धर्ल आकना बिखने वाले अ अपना प्समार्ण कर लिखने निख करन college search तो जैसे अपना college search लिखा तो यहां पर Google की जगे अपना college search आ गया है तो एक HTML पेज के अंदर आप कुछ भी जा कर सकते हैं पर इसमें आप सवाल उठाएंगे कि दीदी फिर तो internet चलेगा कैसे हम अपने original code में जाएं तो वहां पर ऐसा कुछ आड नी होता वैसे ही Google के अंदर हमने कोई चेंज नी कर दिया है बस मेरे अलग से सिर्फ मेरे computer पर वो कैसा दिख रहा है उसको में change कर पा रही हूं तो इस तरीके कि जो चीजे हैं उनसे आप फन कर सकते हैं मतलब काफी सारा अब नेक्स्स चीज की बात करते हैं Comments in HTML चीज की अंदर हम comments के से लिखें हैं सबसे बात करते हैं तो this is a body tag, इस तरीके की चीज हम अगर लिखेंगे, तो यह जो है, इसको सेव करने के बाद, हम अपने पेज पर जाते हैं, तो this is a body tag हमारे लिए हमारी स्क्रीन पर आ गया है, पर हम नहीं चाहते थे कि हमारी स्क्रीन पर आए, हम चाहते थे बस हमारे कोड में, अगर कोई और हमारे कोड बरहते हैं, मेरे कोई दोस्त पढ़ रहा है या कोई और प्रोजक का पार्टनर बरहा हैं तो सर्फ उसको ही पार्ट दिखाइी दे तो ऐसी situation में, हमें कॉमेंट्स की जूरूद पढ़ती हैं, कॉमेंट्स हमारी फाल का वो पर हमें पार्ट होते है, जो कोड नही का format रहता है कि आप लिखेंगे एक angular bracket उसके बाद हमारा exclamation mark and hyphen hyphen और बाद में लिखेंगे hyphen hyphen and closing angular bracket तो इसके अंदर आप जो भी पार्ट लिख देंगे यह सारा जो green से आ रहा है यह सारा का सारा एक comment है यानि यह वाला अगर इम्स को सेव कर दें तो अब हमारी website के ऊपर अब हमारे webpage के ऊपर यह सारा पार्ट नहीं दिखेगा तो इस तरीके का कुछ format रहता है हमारे comments को हमारे code में लिखने का जैसे उपर अगर लिखना चाहें this is my first html code इसको कर लेते हैं save और इसको ने रफ्रेश किया तो वो line हमारे लिए display नहीं हुई क्योंकि वो browser के लिए नहीं थी वो line सिर्फ उन developers के लिए है जो हमारा code पढ रहे है या in fact हमारे लिए कभी-कभी projects के अंदर या companies के अंदर जाकर बहुत सारा code लिख लेते हैं उस code में चीजें जाते हैं कि यह वाला part किस ले था यह वाला part किस ले था यह वाला element कहां पर है वो वाली चीजें और कोई और भी आपका code पर आकर same code पर आप काम करें तो confusion से बचने के लिए हम बहुत बार comments लिखते हैं ताकि हमें पढ़ने में code को तो comments हमारी code का वो पार्ट होते हैं जो parse नहीं होता पार्स यानि हमारा browser उसको render नहीं करता next बात करेंगे कि HTML is not case sensitive यानि कुछ कुछ programming languages होती हैं जैसे आप C का example ले लें C++ का ले लें Python का ले जावा का ले ले यह सारी programming languages है यह case sensitive है इसके अंदर capital A और small A अलग-अलग माना जाता है पर HTML के अंदर capital A or small A सेम होता है जिसे अगर हमने टाग लिखा हुआ है head इसके अंदर हम इसको capital H E A D भी कर दें तो भी हमारी value जो है बिल्कुल सेम भानी जाएगी तो अपने टाग को अगर हम capital में लिखते हैं तो कोई difference नहीं आता हमारे code पर क्योंकि HTML is not case sensitive अब हमने क्या कर लिया है बहुत सारा HTML के साथ बेसिक बेसिक चीजें सीख लिया है एक tag क्या होता है उसको समझ लिया है basic paragraph टाग कैसे लिखते है उसको समझ लिया है अपने code को HTML code को actually run करके कैसे देखना है browser के ऊपर किसी और का code या अपना ही code analyze कैसे करना है अपने इसके शुक्ति क्यों को बाउसर के सिह सकते है अपने इनसपेक्ट को फिरसाइफ हमने यह उढ़ा है66 complement भी omokuk में झाले आव अब हमें क्या करना है इन सारी कि सारी चीजों को सीखते हुए एक बेसिक से अपने प्रोजेक्ट की शुरुआत करनी है यह प्रोजेक्ट होने वाला है एक पॉट्फोलियो प्रोजेक्ट इसके अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले अपनी एक इंडेक्स.html वाली फाइल हम क् करना है उसके बाद उसमें बस हेलो वर्ल्ड हमें प्रिंट करना है या सिर्फ पॉट्फोलियो प्रिंट करना है अभी के लिए कुछ एक्स्रा चीजे नहीं करनी इतना पार्ट हमें कर लेना है अपने प्रोजेक्ट वन के लिए I hope कि आप यहाँ पर वीडियो को पॉस करें कोई भी आता है तो दुबारा से हलका सा पीछे रवाउंड कर लेना है उस वाले पात कोहा सा और दीक लेना है नोटस्कोर ठोड़ा सा राइभर कर लेना है और कोई भी प्रावब्लम आये तो आप नीचे कॉमेंड कर सकते हैं और मुझे कॉमेंड करके जरूर बताने कि आपने ये वाला जो पार्ट वान है प्रोजेक का वो कम्प्लीट किया है या नहीं किया अब सेकिंड हम बढ़ते हैं अपने लेवल 2 की तरफ लेवल 2 के अंदर हम डिस्कवर करने वाले हैं और जादा डीटेल में टाग्स के बारे में अब सेकिंड है ये ख्लोजिंग टाग है इनोंने यह तो बता दिया कि हम पारग्राफ लिखने वाले हैं पर मान लीजी हमें और एक्स्रा इंफर्मीशन डाले हैं जैसे इस पारग्राफ में जो हम चीजें लिखने वाले हैं उसका फॉंट साइस क्या होने बाले है भाई हमारे टेक्स्ट का कलर क्या होने वाले है रेड होने ब्लू होने वाले है वैसे तो यह चीजे हमें CSS से डिफाइन करनी चाहिए पर इनको हम HTML की सायता से भी डिफाइन कर देते हैं और यहां नहीं कर रहे होंगे जैसे for example हमने HTML tag से बता दिया कि हम HTML का document लिखने वाले हैं और यह हमारे root element होगा पर इसमें हमने एक attribute डाला lang is equal to en इस attribute का मतलब है language जिसमें हम यह code लिखने वाले हैं वो है en यानि English अब यहां पर यह जो पार्ट है इसको हम कहते हैं attribute तो यह पूरा का पूरा हमारा HTML tag है और इसके अंदर हमने यह attribute लिखा है attribute का नाम क्या attribute है lang attribute यानि language attribute तो language जिसका हम इस्तमाल कर रहे हैं वो है English इसी तरीके से और भी बहुत सारे attributes हम different tags के साथ यूज कर सकते हैं अब यह attribute है इसमें left side में attribute का नाम होता है और right side में हम उसकी value लिखते हैं जिसे language हमारे पास Spanish भी हो सकती थी पर यहां पर English है और यह attribute की value है इसको हम single quotes में भी लिख सकते हैं वो भी completely valid है और double quotes में भी लिख सकते हैं वो भी completely valid है पर क्योंकि by default double quotes में लिखी जाती हैं string काफी लिख सकते हैं तो हम अपने टुटोरियल में double quotes को फॉलो कर रहे होंगे वाकि आपका मन है single quotes में लिखने का वह ज्यादा कम्फिटीब लगता है Python जैसे background से आप आरे हैं तो please feel free to do that next एक बहुत ही important tag की बात करेंगे यह हमारा heading tag जब भी हमें किसी document के अंदर कोई heading देनी होत है h1, h2, h3, h4, h5, h6 यह सारे के सारे टाग ना size में अलगल होते है h1 का size जो है बड़ा होता है फिर उससे चोटा h2 होता है उससे चोटा h3 होता है और यह importance दिखाता है इनका size जिसका size सबसे बड़ा होता है वो सबसे जादा important headings के लिए यूज होना चाहिए जैसे h1 को हम हम सबसे जादा important चीजें लिखने के लिए यूज करेंगे h6 को हम सबसे कम important चीजें लिखने के लिए यूज करेंगे जैसे इसका example एक बार देख लेते हैं अपने code के अंदर इस paragraph को तो करते हैं ते comment out तो यह मैं एक क्लिक से comment out किया आपको प्रेस करना है control और slash तो control slash एक प comment out हो जाता है उसके बाद हम लिखने वाले है अपने tags को तो सबसे पहले है अपने tag को लिखते हैं heading 1 फिर लिखेंगे अपना h2 tag similar way में अपना h3 tag लिखेंगे इसको कर लेंगे save and up देखेंगे एक तो यह रह हमारा code जिसमें heading 1 जो है सबसे बढ़ी है उसके बाद heading 2 है उसके तो क्या करेंगे heading 1 या heading 2 का इस्तेमाल कर लेंगे जब छोटा text चाहिए होता है size में छोटा तो heading 6 या heading 5 का इस्तेमाल कर लेंगे ऐसा हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि हम size define कर सकते हम font size बता सकते है अपने text का पर headings को importance दिखाने के लिए हमें use करना चाहिए कभी भी size के लि जो website यह जो webpage इसकी main heading क्या है इसका topic क्या है तो अगर हम सिफ size के लिए जो main topic नहीं है उसको भी बड़ी heading दे देंगे कि बस बड़ा उसको display कराना इसलिए बस उपर डाल दिया और वो main topic भी नहीं है तो क्या करेगा Google को लगेगा कि आपका main topic यह तो वो ranking आपकी जो है affect करा स जो size के लिए font size करके property होती है CSS के अंदर जिसको use करते हैं text का size define करने के लिए next बात करते है paragraph tag की अब paragraph tag का का काम होता है to add paragraphs in html जैसे हमने already एक paragraph tag लिखा हुआ था एक और लिख लेते पी और इसके अंदर sample paragraph कर लेते हैं save and एक sample paragraph हमारे लिए प्रिंट हो गया अब यह जो website अभी 200% पर है तो सारा का सारा text तरीके से जगे भर नहीं लेता हमने थोड़ा zoom in करके दिखाया हुआ है इनका अगर मैं actual size दिखा हूँ तो actual size कुछ ऐसा है मतलब एक web page पर heading 1 इतनी बड़ी देखेगी paragraph इतना बड़ा दिखेगा और heading 6 जो है इतनी छोटी दिखेगी तो यह सारी चीजें हमें ध्यान में रखनी है इनके कुछ fix sizes होते है fix sizes जो है यहां पर जाके हम documentation बढ़ सकते है mdn वाली उसमें हमें पता चल जाएगा किस हसाब से ratio रहता है web page के size के अब एक छोटी सी चीज की बात करेंगे यहां पर जैसे paragraph के अंदर मान लीजे मैंने बड़ा सा उसमें काफी सारी जो है हमने lines add कर दी है हमारे लिए क्या हुआ यह horizontal scroll जो आ गया पर यह हमें नहीं चाहिए तो हम क्या करेंगे इस line को पूरी को कर लेंगे select उसके बाद अपनी settings में जाएंगे settings में जाकर command palette open करेंगे और उसमें toggle word wrap करके आएगा अगर नहीं आ रहा है तो आप इसको search भी करते हैं toggle word wrap इस पर click करेंगे तो यह सारी की सारी जो चीजें है न वो इस तरीके से आजाएंगी कि horizontal scroll हमारे लिए हट जाएगा और एक ही page में हमें सारी चीजें दिख जाएंगी एसे side side करके नहीं नेखना पड़ेगा आप नोटिस करेंगे यह पूरी जो line अब next tag जिसकी बात करेंगे वो है हमारा anchor tag anchor tag का काम होता है to add links to pages anchor tag को लिखते हैं A की help से पहले हम A लिखते हैं उसके बाद HRFE होता है HRFE यानि हमारा link हमने किसी भी website का link दे दिया अब link की जगे हमारे पास display क्या होगा और फिर closing tag इसको करके देख लेंगे तो better समझ में आए यानि दूसरी website की तरफ वो link कर रहा होता है तो उनको हम create करते है anchor tag की help से जैसे हम लिखेंगे A href यहाँ पर क्या करेंगे Google.com का हम link paste कर देते हैं Google इसको कर लेते हैं save यह हमारा anchor tag है यह हमने link लिखा है href is equal to link करके यह href हमारा attribute है और इस attribute की value में हमने Google का link दाल दिया है ब आपने web page पर जब जा कर देखेंगे तो हमारे लिए कुछ ऐसी चीज हमें दिखाई पड़ेगी यह Google यहाँ पर आगया अब इस पर अगर क्लिक करें तो हमारे लिए क्या होगा Google का page खुल जाएगा तो अगर आपको अपनी website से किसी और website पर जाना है या अपने ही किसी और web तो आप simply anchor tag का इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे यहाँ पर अगर हम देना चाहें तो a href is equal to अपने visual studio code का हम लिंक जो है दे देते हैं डाउनलोड करने के लिए download vs code तो इसको कर लेते हैं सेफ अब अबने main page पर जाएंगे तो यहाँ पर हमारे लिए क्या होगा यह गूगल आया है और यह download vs code अब यह हैं तो दोनों अलग अभी same line में दिख रहे हैं तो हम क्या करेंगे इन दोनों के बीच में एक BR टाग लगा देते हैं बीया टाग का क बीया टाग को हम कुछ इस तरीके से लिखते हैं जहां भी आप उसको ला देंगे वहां से वह नेक्स लाइन में टेक्स को भेज देगा जैसे यहां इसने क्या किया गूगल एक लाइन में था अब डाउनलोड vs code को नेक्स लाइन में भेज दिया क्योंकि दोनों के बीच मे बीया टाग लग गया था तो डाउनलोड vs code जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे लिए vs code वाली पूरी website खुल जाएगी तो कुछ इस तरीके से हम अपने html page के अंदर और different pages के साथ लिंक करवा सकते हैं using anchor tag अब ये तो हमने देखा कि कैसे दूसरी web pages पर जा सकते हैं हम खुद की जैसे अब ही अपने html tutorials वाले फोल्डर के अंदर एक और फाइल कर लेते हैं इसको नाम देते हैं hello.html इस फाइल में भी boilerplate code लिखते हैं क्लिक करेंगे emet पे तो ये code आ गया है और इस फाइल का काम है to print hello यहां पे body के अंदर एक heading 1 दे देते हैं उसमें लिखते हैं hello कर लेते हैं सेफ अब इंडेक्स फाइल के अंदर क्या करेंगे यहां एक बीया टाग लगा देते हैं एक और एंकर टाग बनाते हैं जिसमें href is equal to लिखेंगे हम slash hello.html गो to hello इसको कर लेते हैं save and अब इसको run करते हैं तो यहां पे अलग ऑप्शन आ गया go to hello जैसे go to hello पर क्लिक करेंगे तो हम hello.html हमारा पेज हमारे लिए खुल जाएगा उपर आप देखेंगे तो हमारा जो url है वो भी चेंज हो गया है वाहां पे hello.html अप्रिंट हो गया ह यहां से हम back जाकर index.html पर आ सकते हैं और वापस जाकर hello print करवा सकते हैं तो एक website के अंदर जब हम एक जगे से दूसरी जगे जा रहे होते हैं फिर तीसरी जगे जा रहे होते हैं तो कुछ ऐसे ही जा रहे होते हैं हमारी website जो है link होती है different pages जो है link होते हैं कि इस button को click करने के बाद अगला page link होगा तो इस तरीके के जो basic links हैं वो हम HTML में anchor tags की help से कर सकते हैं अब यहां पर हमने दो तरीके के links को यूज किया जब हम किसी और website का link यूज कर रहे हैं जैसे google.com या visual studio.com उनको हम कहते हैं absolute link absolute link यानि किसी दूसरी website का link पर जब हम खुद ही की website का यानि खु हमने relative बात कर रहे हैं हमने slash इसले डाला क्यूंकि यह जो दोनों file है na hello और यह index दोनों same folder के अंदर है अगर किसी और folder के अंदर होती है मान लीजे यहां पर HTML tutorials के अंदर हमने एक और folder बनाया इसको नाम देते है hello folder और हमने अपनी HTML hello.html को hello folder के अंदर डाल दिया तो इसको कर करना पड़ेगा hello folder slash hello.html अब सेव करके इसको run करेंगे तब हमारे लिए खुलेगा hello folder slash hello.html पर डायरेक्टली अगर यहां पर folder का नाम हम हटा दें तो इस बार हमारे लिए चीजें जो हैं वो काम नहीं कर रही होंगी क्योंकि जैसे इस पर क्लिक किया तो hello.html same folder के अंदर अब नेक्स टैग जिसकी बात करेंगे वो है हमारा image tag हमारे pages के उपर कभी-कभी हम काफी सारी सुन्दर images दिखा सकते हैं जैसे Google ने क्या किया Google ने अपना जो icon है अपना जो logo है उसकी image यह Google उपर ही दिखा दिया Visual Studio Code ने क्या किया यह Windows का logo उपर दिखा दिया यह Linux का दिखा यह सारी की सारी images हैं जो यहाँ पर आ गही है तो हम भी अपने web page के उपर सुन्दर सी images जो है वो ला सकते हैं और उनको लाते हैं हम image tag की help से image tag का काम होता है to add images to your page तो इसमें हम लिखते है angular bracket img for image फिर लिखते है source src यह source attribute बताता है कि image का लिंक क्या होने वाला है इसमें भी हम relative url दे सकते हैं या absolute url दे सकते हैं मतलब अगर हमें इंटरनेट पर पड़ी हुई कोई image display करानी है हमारी google drive के folder में कोई image है तो उसका आप link यहां पर दे सकते हैं नहीं तो आप अपने folder के अंदर को इमिज डाउनलोड करके दे सकते हैं तो इसका यहां पर link का जाएगा फिर alt नाम की कोई इस इमिज का आड्रेस हम कॉपी कर लेते हैं copy image address यहां पर create करेंगे image tag img src is equal to यह हमने डाल दिया अपनी image का आड्रेस और इसको कर देंगे close तो इसको कर लेते हैं save यह हमारी image का आड्रेस आगया है .jpg format में है jpeg में अब पेज के ऊपर क्या हुआ उपर सारा का सारा content है नीचे हमें image display करानी थी notebook की तो हमारे लिए notebook display होकर आ गई है अब यह चो image है मान लीजे किसी दिन internet जो है बिलकुल नी चल रहा और इस image को हम लोड ही नी कर पा रहे यह हमारे लिए गलती से इस image का नाम जो है वो गलट टाइप हो गया यह amazon.com पर नहीं है यह flip card पर हमान लो कि हमने amazon की जगे गलती से लिंक के अंदर flip card डाल दिया है तो यह वाला link automatically गलत हो गया है तो उस case में क्या होगा जब हम इसको reload करेंगे तो यहाँ पर यह चोटा सा missing image का icon जो है वो display हो रहा होगा यह वाला icon हम नहीं चाहते कि user जब भी आए उसका internet थोड़ा सा डाउन हो सार जो हो मिसाउट कर रहे है यह उसको at least इतना हो कि यार इसमें कुछ important नहीं था तो कोई बात नहीं लोड नहीं हो तो वहाँ पर हम यूज करते हैं alt tag का alt क्या करता है हमारी image के लिए alternative नाम हमें दे देता है जिसे alt में हम डाल देंगे notebook इसको कर लेते हैं safe अब जब image लोड न तो वह notebook प्रेंट हो जाएगी तो जिस केसे में हमारी image लोड नहीं हो पाईगी उस केसे में यह अल्ट के अंदर हमने जो वी वाल्यू डालिए वो वाली वाल्यू हमारे लिए डिस्पले हो जाएगी अब क्या कर सकते है इस image को हम सेव भी गर सकते हैं मान लीजे हमने इसको सेव कर लिया है अपने डेस्टॉप पे उपर सेव कर लिया है अब इस image को हम एड करना चाहते हैं अपने फोल्डर के अंदर तो यहां पर इस image को उठाते हैं और इसको अपने HTML टुटोरियल नाम के फोल्डर के अंदर हमने एड कर लिया है अब index.html पे जाएंगे और यहा इसको कर लेते हैं से और अब हम जब रिफ्रेश करेंगे तो वह सेम इमेज हमारे लिए प्रिंट हो रही है यानि उस image को हम फोल्डर के अंदर डाल के भी अकसेस कर सकते हैं उस रिलेटिव यूरल और इंटरनेट से भी अकसेस कर सकते हैं उस एक चीज़ नोटेस करेंगे क हमारा टेक्स तो पूरे वेपेज पर छोटा चोटा सा है पर हमारी इमेज जो है नोटबुक की इमेज वो वह इतनी बड़ी सी अमें दिखाई दे रही है तो इस केस में इस नोटबुक को ना रिसाइज कर सकते हैं उसके लिए कौन सा अट्रिब्यूट यूज कर सकते हैं जैसे अगर इसकी हाइट को में सेट करना हो तो माली जे उसको मनें 100 एक बार सेट करके देख लेते हैं तो इस तरीके से उसकी हाइट जो है कम हो गई अब इसमें हाइट और विट दो अट्रिब्यूट्स होते हैं हम इसकी विट को भी बड़ा और चोटा कर सकते हैं पर जब एक साथ एक साथ सेट करते हैं तो हमारा एस्पेक्ट रेशो फोटो का बिगड़ जाता है जैसे अगर हम यहां पर विड्ट को भी सेट कर दे आस माली जेए इसको 50 सेट कर दे तो नोट बुक अब यहां हल्की सी जो है अजीब दिख गए है इसका दाइमेंशन खराब हो और स्पेसिफिकली हाइट विट जो है यह इसी चीजे जो सी एसे के साथ बदल ली चाहिए यानि जो भी हमारे कालर हो चीजों के या जो भी उनका साइज होता है वो सब अड़ाइजबल होता है कि आप सी एसे की मदद से करें हमेशा सी एसे की तरफ जाना चाहिए तो इसलिए यहां पर हम हाइट विट सेट नहीं कर रहे होंगे उतना ही हम रहने देंगे पर यहां पर हमने एक्जामपल देख लिया कि सी एसे कितना मैजिकली चीजों को ट्रांसफॉर्म कर देता है मतलब आपको साइज अगर चेंज कर दे़ते नलाफ सेखा सब्सक्राइट को सब्सक्राइब रहने आपशल की सब्सक्राइब टीज़ उन हमने इसे फि ow ग intéspeaking रहल कि से एक एंप्ट शॉर एससे अटीज मेंना थे क Wisconsin a great week क्या मैं निसा का रिव खेवे तन टेंड जोर इस फिरें आने तक सा है यहां पर रहया और खाइडिया विच्छ पर उस इंग में और इमेज के अधर लिक लिए पर उस कॉंटें पर हमें बड़र ग्रवास्ट करना बढ़ता है कि गूगलक के अंदर फिर अब मारे पास निए टैम्ल में आसारी फॉर्माटिंग करने के लिए टेक्स्त कुछ और पारग्राफ के लिए पार्ट करते हैं उसके लिए बीच में जो भी लिख देंगे वो बोल्ड हिए गा जैसे हम यहां पर लिखने वाले और नीचे लिख देंगे bold, तो इसको कर लेते हैं save, और एक बार नीचे जाकर देखते हैं, तो यह क्या हुआ, हमारा जो text है, यह bold होकर आया है, यहाँ पर एक line break add कर देते हैं, तो यह bold text हमारे लिए आ गया है, अब similarly, अगर हमें italic करना है, तो उसके लिए i tag का use करते हैं, य tag का इस्तमाल कर लेते हैं, और in fact, बाद में भी हमें कुछ खाली lines चाहिए होंगी, तो 4-5 लिख के रखते हैं, तो यह क्या हुआ, बोल्ड के लिए bold में print हुआ, italic में print हो गया, और कोई भी text को हम underline कर सकते हैं, अब since हम tags के अंदर भी tag लिख सकते हैं, जैसे, अगर हम लिखना है, और इसके अंदर हम चाहते हैं कि पहला जो sample paragraph है, वो हमारे लिए underlined हो कर आए, तो उसके बीच में लिख देंगे यू, और उसके बीच में अपने sample paragraph को डाल देंगे, तो यह paragraph tag था, इसके अंदर हमने अपना underline tag डाल दिया और उसके बाद डाल दिया और उसके सेव कर लेते हैं और देखते हैं, तो यह सारा का सारा paragraph हमारे लिए प्रिंट हो गया पर उसमें जो शुरुवात वाला sample paragraph है, उसमें underline हो कर आया है, तो एक same paragraph के अंदर आप different words को कहीं underline कर सकते हैं, कहीं italic कर सकते हैं, कहीं bold कर सकते हैं, next tag जिसकी बात करेंगे, वो है big and small tags यह big text यह small text के लिए यूज होते हैं, जैसे अगर हम यहां पर लिखें, big, this tag shows big text, और फिर लिखें small, this tag shows small text, और इसको कर लेते हैं, save and run, तो यह जो है, हमारा शुरुवात वाला जो टेक्स है, big की है, से बहुत बड़ा सा टेक्स प्रिंट होगा, मतलब, font size इसका बड़ा ह और small वाला size में small print होगा, तो बड़े text के लिए big tag यूज कर सकते हैं, छोटे text के लिए हम small tag यूज कर सकते हैं, next हमारा आता है HR tag, HR होता है horizontal ruler, अब यह काम क्या करता है, horizontal ruler का का काम करता है, मतलब it is used to separate content, जब भी हमें content को horizontally separate करना होता है, उसके बीच में space लानी होते हैं, त big text और small text के बीच में थोड़ी space चाहें, तो हम क्या बीच में डाल देंगे HR को, HR को हमने डाला, इसको कर लिया save, तो यह this tag shows big text उपर आगया, और this tag shows small text नीचे आगया, और बीच में space आगी, और space के साथ आई एक line, तो horizontal ruler, ruler क्या होता है, scale होता है, English के अंदर ruler का मतलब scale होता जैसे HR tag को, हम अगर अपने अलग-अलग sections के अंदर डाल दें, हमने एक HR जो है यहाँ पे डाल दिया है, एक HR को हम यहाँ पे डाल देते हैं, एक को डाल देते हैं इस image के बाद, and एक को डाल देते हैं इन links के बाद, HR, इसको कर लेते हैं save, तो हमारा पूरा web page है, वो अलग अलग parts में डिवाइड हो गया है, उपर सारा हमारा heading से related और anchor से related content है, बीच में हमारी image आ गई है, फिर हमारे bold italic underline आ गया है, फिर हमारा paragraph आ गया है, फिर big text आ गया है, फिर small text आ गया है, तो जब page में different content है, उसको अलग-अलग sections में डिवाइड करना है, तो use करना है HR tag का, next बात करते है, सब्सक्रिप्ट और सूपर स्क्रिप्ट आगी, कभी-कभी हमारी web page पर हो सकता है, कि हम chemistry से related कोई resources का page बना रहे है, उसमें हमें formula लिखने है, तो chemistry से related formula कुछ ऐसे लखने है, H2O, या मान लीजे हमें कुछ और लिखना है, C6, H12, O6, ऐसा कुछ लिखना है, हम हमें CO2 लिखना है, हमें O3 लिखना है, तो इस तरीके में हमें ये जो 3 है, ये जो 2 है, ये 6 है, इनको हम कहते हैं, सब्सक्रिप्ट, सब्सक्रिप्ट यानि वो वाला पार्ट, वो वाला टेक्स्ट जो नॉर्मल टेक्स्ट के हलका सा नीचे आता है, उसको लिखने के लिखन के अंदर नॉर्मल लिखेंगे अपना H उसके बाद लिखेंगे सब में लिखेंगे 2 और फिर नॉर्मली लिखेंगे O इसको सेव करके अगर दिखाएं तो कुछ ऐसा दिखेगा H फिर यह जो 2 है यह सब्सक्रिप्ट बन गया है और O हमारा नॉर्मल साइस का है तो इस तरीके प्लस B तो इसमे जो 2 पावर N है यह सूपर स्क्रिप्ट है यानि छोटा सा टेक्स है और नॉर्मल टेक्स के ऊपर आता है यह 3 का जब स्क्वेर निकालते है तो उसकी वाल्यू 9 होनी चे तो इसमे जो 2 है यह हमारा सूपर स्क्रिप्ट है इसको लिखने के लिए हम सूपर जिसमेल करते हैं तो सूपर तैग को लिखने के लिए सबसे पहले पारिग्राफ करते है फिर लिखें थी अब इसमें लिखेंगे स्वी अंदर डालेंगे 2 इस इकुल टू नाइन, तो सिफ सूपर स्क्रिप्ट में क्या जाएगा सिफ तो जाएगा हमारे सूपर इसको सेफ कर लेते हैं तो यह 3 का square is equal to 9 इस तरीके का mathematical formula भी हमारे लिए प्रिंट हो गया next बात करते हैं pre tag pre tag क्या करता है it is used to display text as it is without ignoring spaces and next line आप notice करेंगे अगर किसी भी paragraph के अंदर अब यहां पर हो सकता है हम एक normal सा कोई paragraph बनाए जैसे हमने एक paragraph बनाए इसके अंदर हम काफी सारी चीजें लिख सकते हैं यह आप लो आर्म लिखेंगे तो एमेट एक और जाएगा जिससे आप कोई भी sample text जो है वो डिस्पले करा सकते हैं अब यहां पर sample text है यह सारा का सारा different different lines में पर जब इसको सेव करके देखेंगे तो यह sample text चाहे आप हजार spaces देते मतलब इतनी सारी अमने space दे के इसको सेव किया तो आप नोटिस करेंगे सेव करने के बाद जब format हो रहा है और तो वो space हट जा रही है and in fact आप auto format नहीं भी करेंगे और फिर भी आप अमनी website पे जाएंगे तो वो spaces को काउंटी नहीं करेगा ऐसे cases में अगर हमारी पास ऐसी situation आती है जिसमें हमें spaces को next line को count कराना होता है तो इस case में क्या करते है इस p tag को बस pre tag बना देना है अब यह जो space है यह automatically format से हट नहीं जाएगी अब आप display कराएंगे तो यहां पर यह space automatically आपके लिए आएगी तो जब भी आपको खुद की लिखी हुई spaces चाहिए खुद की लिखी हुई next line चाहिए तो हम आपर यूज करते हैं pre tag का अब यहां तक बात करते करते हैं सारे हमार जो मेसिक या most important html tags मैं जिनको कहूं जो बहुत जादा frequently हम यूज करने माले हैं वो सारे हमने basically cover कर ली है अब बढ़ते हैं अपने project के second part की तरफ जहां हम अपने project में और जादा improvements करेंगे अपने portfolio में इंप्रोफोलियों में इंप्रोफोलियों करेंगे तो यहां मैंने कु अब हमें अपने education के लिए अलग से page बनाना है experience के लिए अलग से page बनाना है और projects के लिए अलग से page बनाना है और इन सारे pages का link है वो हमारी home page पर होना चाहिए तो यह functionality अपने portfolio में हम extra add करने वाले कि home page से आप किसी भी button पर click करके अपनी education भी देख पाएं आपका experience भी देख और आपके projects भी देख भाएं हो सकता है कोई और relevant information जो है दिखाना चाहरे हो जैसे आपने कोई achievements जो है ली है या आपकी hobbies आप बताना चाहरे तो उसके लिए भी आप additional pages बना सकते हैं तो I hope कि यह चीज आप कर रहे होंगे anchor tag का इमें इस्तमाल करना है उन pages के अंदर information भी डाल तो उसमें उन चीजों का इस्तमाल सकता है तो I hope कि आप यहां पे वीडियो को पॉस करेंगे project का second part complete करेंगे ताकि memory के अंदर जो भी tags हमने important discuss किये हैं हो सारे के सारे बैट जाए जब भी डाउट आपने आप नोट्स कभी भी खोल सकते हैं उसके अंदर चीजें रेफरेंस अब कभी कभी ऐसा होते है कि हमें ऐसे tags यूज करने पड़ते हैं जिसका effect हमें अपने web page के ऊपर तो दिखाई नहीं देता पर internally हमारा web page कैसे काम कर रहा है मतलब SEO rankings में हमारा web page ऊपर जा रहा है या नीचे जा रहा है उस पर वो चीजें काफी heavy impact डाल सकते हैं इसमें सबसे पर पहली टेकनीक है using semantic tags अब HTML के अंदर दो तरीके के टाग्स होते हैं एक होते हमारे semantic tags और एक होते हैं हमारे non semantic tags semantic tags वो होते हैं जिनको देखके उनका मतलब समझ में आ जाए जैसे HTML के अंदर एक tag होता है header मतलब हमारे page का header होता है उसको header बनाते हैं या फिर जो page का footer होता है वो अतलब footer के अंदर ही वाली चीजें लिखी जारी होती है तो इनके नाम से पता चलता है कि इन ताग्स के अंदर actually होने के हावाला है दूसरे होते हैं मारे non semantic tags जिनको देखके clear नहीं होता कि उनका तो इसे आगे जाके हम पढ़ेंगे कि div नाम का या span नाम का कोई टाग होता है तो उसमें हम क्या क्या चीजें कर रहे होंगे अब यहां डिव यह स्पान से हमें क्लियर नहीं हो रहा है कि डिव यह स्पान के अंदर हमें अच्छली पढ़ने के आवाले हैं तो यह आजाते ह करहें में स्यमेंटिक के अंदर फुटर हमें पता है कि कोई वेब साइट का हेड़ यह तो को लिछ दिटेल्स होती है वेपेजग पर वो मलिखने वाले एं निछे चीजे तो इस तरीके से काटेगरी डिवाइडिड होती है तो हमारी वेब साइट कांदर सिमेंटिक टाग् कि हमारा जो कोड है वो और जादा रीडिबल बनता है और जादा स्ट्रक्चर्ड तरीके से हम अपना पूरी की पूरी ह्टेमल की फाइल के अंदर जितनी भी यमें लाइने लिखनी है वो लिख पाते हैं दूसरा यह होता है किसी भी वेपेज को अगर हमने बेसिक प्यॉर व उसके साथ साथ जब आप सही लेयाउट का इस्तमाल करते हैं तो यूजर एक्स्पिरिंस भी बढ़ जाता है इसलिए हमें यूज करना चाहिए राइट टाग को राइट चीजों के लिए सही टाग्स को सही काम के लिए यूज करना चाहिए ऐसा नहीं है कि हम कोई प्रग्र प्रटख वीम कि ऐस्टमाल करना यह तीन ओं समिंट टैग्स है औ इन तीनों को अभी डी टेles में इसकुस करेंगे तो सबसे करते हैं अपने अपने हेड़ टाग को किसी भी वेब साइट के हीड़ को बनाने के लिए हमारे पास अगर कोई नॉरमल हमारा HTML page है तो body के अंदर क्या करेंगे head के बाद space दे देते हैं body के अंदर जाकर सबसे पहले क्या करेंगे अपना header बनाएंगे header के अंदर हम काफी सारी चीजें लिख सकते हैं जैसे यहाँ पर अपना कोई menu दे सकते हैं जिसे portfolio का अपने page बनाया होगा तो header के ऊपर आपने options दिये होंगे कि आप यहाँ पर या तो experiences रखना चाहरे हैं या फिर रखना चाहरे हैं अपने projects को या इसे हम education कर देते हैं अब इसको save कर लेते हैं एक बार run कर लेते हैं live server को तो यह education आ गया यह projects आ गये अब इस पूरे web page को अगर हम inspect करने निकलें तो जब आप element को inspect करेंगे देखेंगे कि यह education वाला हमारा पार्ट है यह projects वाला पार्ट है और यह दोनों को दोनों combined होके हमारे header के अंदर आ रहे हैं मतलब इसको expand कर सकते हैं हमारे header के अंदर यह दोनों चीज़े आ रहे हैं तो inspect करते हैं हमें तो नहीं देखता visually हमें नहीं दिख पाता है user की website build कैसे हुई है लेकिन जब Google आपके code को पढ़ता है web page को rank करने के लिए तो वो उसको clearly दिखता है कि आपने किस तरीके अपने से layout बनाया अपनी website का जैसे हमने header बनाया अब हम चाहते हैं यह दोनों जो चीज़े हैं वो same line पे आजाएं तो क्या करते हैं अभी इसको paragraph की form में लिख देते हैं इसको paragraph tag बना देते हैं P and P और इनको डाल देते हैं प्री के अंदर थाकि हम जो है थोड़ी सी यहां पे space दे पाएं हम कुछ नहीं करें हम यहां पे थोड़ी सी basic formatting करते हैं formatting का यह मतलब है कि हम यहां space देंगे और यहां डाल देंगे अपने projects को इसको कर लिया safe और हमारा page अब कुछ ऐसा दिखे का जिसमें ऊपर header है वहाँ education भी है वहाँ projects भी है तो आप इस पर इस पर क्लिक कर के जा सकते हैं इस पर क्लिक कर के जा सकते हैं individual pages के अंदर next हम बना सकते हैं यहां पर अपना फुटर तो website का बीच वाला जो पार्ट है वह तो main के अंदर मतलब main content जो भी होने वाल है और यहां पर फुटर के अंदर हम additional जो अपनी information देते हैं usually फुटर के अंदर दिया जाता है h3 का इस्तमाल कर लेते हैं contact me at hello at the rate ac dot com इसको कर लेते हैं तो अब यह जो है हमारा header पार्ट है यह हमारा footer पार्ट इसको थोड़ सा और छोटा कर लेते हैं h5 पर हम आ जाते हैं तो यह header है यह footer है और बीच में जो चीजें है वो सारा हमारा main content होने वाल है तो इस तरीके से हमारे website का जो layout है वो design होगा अगर main की बात करें तो main tag के अंदर हम 3 major tags को discuss करेंगे जिसमें से सबसे पहला है हमारा section tag, section tag क्या करता है? It is used for a section on your page यानि हमारे page को अगर हम sections में divide करना है कि यहाँ पर हम अपने experience लिखने यहाँ पर हम अपनी education लिखने यहाँ पर हम अपना project होगने लिखने वाले तो उस sections को बनाने के लिए हम section tag का इस्तमाल करते हैं जैसे उपर header के अंदर हम यहां लिख देते हैं my portfolio यह तो बन जाएगा हमारी major heading आपको obviously अपना जो portfolio है वो इससे better बनाना है जो यह सा हम बना रहे हैं यहां सिर्फ example के लिए मैं काफी सारे आपको tags दिखा रहे हूं किसके तरीके से इस्तमाल करना है same page के उपर मेरी तरह आपको information नहीं डालनी है और सुंदर उसको बनाने की कोशिश करनी है तो main के अंदर क्या करना है main के अंदर हम सबसे पहले बनाएंगे section इस section के अंदर हम लिखेंगे अपनी education के बारे में एजुकेशन में हम लिख सकते हैं NSIT, COE लिख दिया, उसके बाद अपने स्कूल का नाम हमने लिख दिया, इस तरीके से basic चीजें लिख सकते हैं, तो यह हमारा पहला section हो गया, उसके बाद हम अपने experiences का section लिखने जाएं, experiences के section में हम कुछ कुछ चीजें लिख सकते हैं, experiences, यहां पर हम चीजें लिख सकते हैं, कुछ कुछ चीजें हमने लिख दी हैं, तो यह हमने एक और section मना लिया, तो यह पहला section हो गया हमारा, और यह हो गया हमारा दूसरा section, अब जब इसको हम पेज के उपर देखेंगे, तो हम तो normal simple line की तरह लगेगा कि हम paragraph के अंदर भी लिख सकते थे पर actual चीजें जो है हमें तब पता चलेगी जब हम इस page को करेंगे inspect inspect करके हमें पता चलेगा कि ये जो पूरा का पूरी चीज है ये एक single section के अंदर आई है ये एक single section है ये एक single section है तो इस तरीके से अपने code को डिवाइड करना ज़रूरी है ताकि semantically पता चल रहा हो कि इस page के अंदर कौन सा पाट किस चीज को रिप्रेजेंट करता है next stack जिसके हम बात करेंगे वो है article अब page के ऊपर हम काफी सारे articles जो हैं उनको लिख सकते हैं जैसे अगर हमें कुछ लिखना है अपने बारे में मान लीजे मेन के अंदर हम कुछ लिखना चाहरे है article की form में my experiences या my story अगर हम बताना चाहरे हैं तो my story करके अपने portfolio के उपर बता सकते हैं जिसमें हम कहां से belong करते हैं या टेक में हमारा interest क्यों है क्यों हम coding सीकरे हैं क्या हमारे goals हैं क्या हम change करना चाहते हैं क्या हम जो revolution है वो लाना चाहते हैं जिस भी field में हमारा interest है उस interest की तरफ तो वो सारी चीज़ें यहां पर लिख सकते हैं तो यह article tag के अंदर आ जाएगा और तीसरा tag जिसकी हम बात करें वो है हमारा aside tag अब यह जो aside tag का काम होता है aside tag का काम होता है for content aside main content अब हमारी कई-कई website होते हैं जिनके ओपर ads दिख रही होती है जिनके ओपर additional information दिख रही होती है लिटा हमारे पास चल रही होंगी पर मेन कॉंटेंट उसके अंदर कुछ ही चल रहा है तो आपनी चाहते है कि Google आपकी वेंचाइबस सेறी के से तरीक तरीके से बहुंद करें नहीं करें सब्सक्ism आपके और मेंचा ह् Tiffany he a no और इसके अंदर हम डाल देंगे this is an ad तो इस जो this is an ad वाला पार्ट है यह हमारा aside tag के अंदर आ गया इसको हमारे SEO जो है वो detect नहीं करेगा उससे फरक नहीं पढ़ रहा होगा तो इस तरीके के कुछ-कुछ चीजें हमें इंप्लिमेंट कर सकते हैं लॉजिकली जब भी हम किसी भी वेब पेज को बिल्ड कर रहे हैं नेक्स चीज जिसकी बात करेंगे वो है हमारा anchor tag अब anchor tag में बात की थी कि हम A लिखते हैं उसके बाद अपना link लिखते हैं वो relative हो सकता है absolute हो सकता है तो हम किसी भी link की तरफ redirect कर सकते हैं अपने user को पर anchor tag के अंदर एक और attribute होता है जिसको नाम देते हैं target target लिखने के बाद अगर आप slash main डालने उसकी value में तो क्या होता है अभी तक तो हम link पर click करते थे तो same page खुलता था अब new tab में हमारी चीज़ें खुल रही होगी जैसे for example अगर हम यहां पर जाना जा रहे हैं हमने एक anchor tag बनाया है href is equal to यहां पर हम ले लेते हैं google.com का example अब अगर हम इसको normally save करें और google पर click करें तो हमारे लिए same page के अंदर same tab के अंदर हमारा google.com खुल जाएगा लेकिन अगर हम यहां पर लिखने एक और attribute target is equal to main इसको save करके अगर अब run करें तो google पर click करेंगे तो next tab के अंदर google.com खुल रहा है और यह वाला tab हमारा intact है तो जब भी link को next tab में खुलवाना हो तो उसके लिए हम use करते हैं target main का इसके अलावा हम अपनी pictures को clickable बना सकते हैं कैसे clickable बनाना है हम जो भी अपना text इस्तमाल करते हैं जिसके उपर click करने से link खुल जाता है उस text की जिगे बस हमें एक image insert कर देनी है जैसे यहां पर हम क्या क करेंगे google की कोई image डाउनलोड करेंगे google logo डाउनलोड कर लेते हैं images में जाकर या in fact इसका हम क्या करेंगे बस link copy कर लेंगे यहां google की जगे हम डाल देंगे एक image tag imgsrc is equal to और इसकी जगे लिख देंगे alt is equal to google इसको कर लेते हैं save and अब अगर हम अपने main page पर जाएं तो यहां पर धियान से देखें तो एक google की बड़ी सी photo आ गई है इसको अगर temporarily हमें adjust करना हो तो इसकी height भी हम दे देते हैं height is equal to 500 और थोड़ा सा इसको छोटा करते हैं 100 तक लेकर जाते हैं तो इसको इमेज है अब अगर इसको क्लिक करें तो अमारे लिए google.com कुल जाएगा क्योंकि इमेज क्लिकेबल आ गई है इससे यहां क्लिक किया तो google.com खुल रहा है सीदा इमेज पर जाने के लिए तो इस तरीके से चाहे हम अपने टेक्स्ट को क्लिकेबल बनाना चाहे चाहे इमेज को क्लिकेबल बनाना चाहे हम इस्तमाल गर सकते हैं अपने आंकर टाग का अब इमिज टाग के अंदर हम कुछ कुछ चीज़ें कर सकते हैं जैसे हमने अभी अपनी हाइट सेट की या हम विट को भी सेट कर सकते हैं जैसे हमने लिंक डाला तो यहां पर हमारी जो इमिज थी उसमें हाइट को सेट कर दिया similar तरीके से हम अपनी width को भी set कर सकते थे width को set करते तो कुछ इस तरीके की हमारी image होती बिना set कि अगर इसको हम 50 कर दे तो ये और छोटी हो जाएगी width wise and width को set करेंगे तो height अपने आप उसी aspect ratio को maintain करने के लिए set हो जाएगी अगर सिर्फ हाइट को set करें तो width भी अपने आप चेंज हो जाएगी aspect ratio को maintain करने के लिए next बात करने वाले हम अपने div tag की अब दो tags major tags की हमें आपे बात करेंगे section में div और span ये दोनों जो हैं HTML के काफी important tags engine का बहुत बार यूज होता है div की अगर बात करें तो div एक container है for other HTML elements यानि div का अपना कोई special काम नहीं है जैसे p paragraph tag का काम होता था कि इसके अंदर paragraphs लिखे जाते हैं header tag का काम होता था इसके अंदर हमारी web page का header आता है footer का काम होता था web page का footer आता है div का अपना कोई specific काम नहीं है इसलिए इस tag को non semantic भी कहते है div का major काम होता है दूसरे tags को खुद के अंदर contain करना जैसे अगर हम अपनी web page पर मान लीजे main के अंदर क्या करते हैं एक div tag बनाते है यहाँ पर हमने बनाया div तो इसका कुछ काम नहीं है मतलब यह कुछ change लेकर नहीं आएगा यह बस एक div की तरह खड़ा रहेगा वहाँ पर अब यह एक block element होता है तो अब अगर हम इसको inspect करें अपने page को तो यहाँ पर code के अंदर जाकर हमें दिख रहा है left side में कि div है पर actually div की height by default 0 set होई है यह यहाँ पर 1037 into यहाँ पर div के उपर जाएं अगर लेकिन अगर उसके अंदर हम डाल दें एक paragraph डाल देते हैं hello world liquor तो hello world liquor यह paragraph जैसे हमने div के अंदर डाला तो अब अगर div पर scroll करें तो यह आ गया है div यहाँ पर अब div जो होता है वो एक block element होता है यानि वो हमारी screen पर full width लेता है block elements वो होते हैं जो चाहे उनको जगे कितनी भी चाहिए हो पर वो पूरी width यानि पूरी screen घेर कर खर रहे हो जाते हैं जैसे यहाँ पर paragraph के अंदर मुझे सिफ hello world लिखना था तो अगर मुझे सिफ hello world जितनी जगे चाहिए होती यानि मुझे बस इतनी जगे मिलती इतनी सी जगे है तो भी मेरा hello world फिट हो जाता लेकिन इसने क्या किया इसने पूरी width को ले लिया कैसे पता चला में पूरी width को ले लिया इंस्पेक्ट के अंदर जाएंगे और यहां जाएंगे इस element पर तो दिख रहा है कि यह yellow line जो है यह पूरी width पर है तो इसने पूरी width को ले गया जो भी block elements होते हैं HTML के अंदर वो पूरी width को ले लेते हैं और दूसरे type के elements होते हैं हमारे inline elements inline elements क्या करते हैं जितनी उनको जगे चाहिए होती है बस उतनी जगे लेते हैं बहुत किफाइद के साथ काम कर रहे होते हैं तो block elements और inline elements को काफी सोच समझ के हमें इस्तमाल करना होते हैं अब div का यहां पर कोई special case हमने देखा नहीं पर div का इस्तमाल काफी जगे हो सकता है जैसे मान लीजे आपने एक लिखा hello world उसके अंदर आपने एक और paragraph के अंदर मान लीजे लिख दिया नमस्ते एक और paragraph के अंदर आपने लिख दिया हाई अब सेम चीज आप क्या कर सकते हैं यह वाला जो हमारा div है यह वाला पहला div इसके अंदर हम greetings लिखेंगे और इसके अंदर हम लिखेंगे चीजें जो हम करते हुई लिखते हैं तो इसके अंदर लिखेंगे अपने Good防is यहांपे लिखेंगे Good防is, एक में लिख देते हैं चाव इसको कर देते हैं Save तो हमने एक div बनाया मतलब इक div इसको हम डबबे की तरह में आजिन कर सकते हैं, एक डबबाई जिसके अंदर नमस्ते, हेलो वर्ल हाय लिखाए, एक डबबाई जिसके अंदर बाई बाई गुडबाई और चाओ लिखाए इसको सेव करके अगर देखें, हमारी स्क्रीन पर तो कुछ ऐसी चीज़ें देख रही हैं, जैसे हेलो वर्ल नमस्ते हाय आगया, यह बाई गुडबाई चाओ आगया पर यहाँ पर अगर हम इसको इंस्पेक्ट करें, तो हम देख पाएंगे कि यह जो तीनो एलमेंट्स हैं, एक बार के लिए अपने बाकी एलमेंट्स को हटा देते हैं, तो यह तीनो एलमेंट्स सेम डिव के अंदर आ रहे हैं, और यह तीनो जो एलमेंट्स हैं, वो हमारे स color as red यहां पर इस div के style में जाएंगे और यहां add कर देंगे background color is equal to red तो यह क्या हुआ इसने सिर्फ एक जो हमारा div था उसको background color red दे दिया है जिसके अंदर हमारी सारी की सारी greetings जो है वो लिखी हुई थी और जो second div था उसको हम दे देते हैं background color as इसको हम दे देते हैं background color अपना blue तो यहां पर यह वाला div है वो red से डग गया है यह वाला div हमारा blue से डग गया है पर font भी दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि font हमने actually change कर दिया था to red इसको वापस से black कर देते हैं yeah actually यहां पर मैंने CSS में changes की हैं अब यह सारी changes हैं आपको समझने की जरुरत नहीं है मैं सिर्फ layout आपको समझा रही हूं कैसे चीज़ें काम कर दी है CSS को बाद में पढ़ रहे होंगे पहले HTML को समझ लेते हैं इस पूरे div को अमने red कर दिया इस पूरे div को एक साथ हमने blue कर दिया तो div का असली फाइदा तब होता है जब हमें काफी सारे collective elements के साथ एक साथ changes करने पड़ते हैं तो उस ताइम पर आप div के अंदर एखटा करिए elements को तो आप डबे के अंदर उनको side by side arrange करना चाहते हैं एक के बाद एक arrange करना चाहते हैं वह फिर आपके ऊपर आ जाता है तो एक साथ जब arrangement करनी हो काफी सारे elements की तो वहां पर हम इस्तमाल कर सकते हैं अपने div का यह कुछ list of block elements हैं मतलब वह elements जो पूरी की पूरी width को घेर लेते हैं जैसे हमारा जो footer होता है वह पूरी width को घेर लेगा अगर हम analyze भी करें इसमें, inspect कर लेते हैं एक बार जैसे inspect करके हम देखें, footer के अंदर पूरा पूरा जो area है वह highlight हो रहा है तो यह पूरी width पर जा रहा है, in fact header भी हमारा पूरी width लेता है हमारा div भी पूरी width लेता है, article भी पूरी width लेता है, इस तरीके से काफी सारे elements होते है अब बात करते है, span tag की, span tag is also a container like div, but it is used for other html elements वो html elements जिसके अंदर हम उतनी ही जगे लेना चाहते हैं, जितनी की हमें जरूरत है, उसमें हम use करते है, span का जैसे ही same greeting को अगर मैं span की help से print करवाँ, span and span तो अब analyze करूँ, by default मेरा जो paragraph है, वहां से अगर हटा कर मुझे print करना है, सिर्फ by को कर लिया, save, अब अगर इसको analyze करें, तो जो by है, इसमें आप देखेंगे, blue part जो highlight हो रहे है, वो सिर्फ by वाला part है, यानि इसमें उतनी ही जगे घेरी जारी है, जितनी जगे जरूरी है उस element को spacing के लिए, तो span जो element होता है, वो हमारा inline element होता है, मतलब it takes its width as per size, जतना size है उतनी ही जगे वो घेरे का, इसके अंदर भी अगर हम span का color अब change करना चाहें, तो main के अंदर जाएंगे, span यहां से कर लेंगे, background color is equal to pink, तो यहां पर pink color में highlighted हमें दिख जाएगा कि यह हमारा एक span element है, अब span होता है, शु, जो हमारा Tag, बहुत से binary, शुRah हें में छुछ, जो हमारा tag इंमेज इंग इंड़ियों, दिख रहे हमारा tag इंड़ियों ठाखिए के छोग के इंड़ियों से के जिसनें हैं तो पह अनमारी यहां किंड़ियों serious, यहां कि इंड़ियों गिरे ह इतनी उनको जरूरत है, तो यह सारे हमने काफी सारे जो टाइग्स हैं, उनको revisit किया, ले आउट कैसे प्रोपरली बनाना है अपनी वेब साइट का, डिफ के अंदर चीजों को डालना है, हेडर में डालना है, में में डालना है उस तरीके से अपनी website को हमें अच्छे से design करना है अब इसमें project 1 के अंदर एक और task आप लोगों के लिए add हो गया है कि हमें सबसे पहले तो home page पर अपनी एक image लगानी है अपनी एक image लगानी है उस पर हो सकता है आप इस image को clickable बनाने इस तरीके से उस link पर click करते ही या तो आपकी Instagram profile खुल जाती है या फिर आपकी Facebook profile खुल जाती है उस तरीके से design कर सकते है या आपकी GitHub या LinkedIn profile खुल जाती है इनके links आपको add करने पोर्टफोलियो में साथ के साथ improve your project layout यानि अभी तक जितना project लिगाता उसको header में, footer में या आपने main section में divide करना है different different sections में और उससे हमारी जो website है और जादा improve हो और होगी यहां तक हमने खतम कर लिया अपना level 3 और next हम बात करेंगे शुरुआत करेंगे अपने level 4 की जो है also level pro अब हम आगे है अपने final level यानि अपने pro level पर और इस chapter के अंदर इस level के अंदर हम पढ़ने वाले हैं about list about forms and about tables अब कभी-कभी ऐसी situation आती है जब हमें कोई list of चीजे अपने page पर डिस्पले करनी पड़ती है जैसे अगर हमने कोई portfolio के अंदर education का page बनाया है तो उसमें हमें 10th के marks, 12th के marks, college के marks अगर master's के है तो वो सारी information हम चाहते हैं अगर list की form में डिस्पले कराना या फिर अगर हमने तो उनको हम लिस्ट की form में डिस्पले कराना चाहते हैं तो HTML के अंदर list की form में चीजें डिस्पले कराने के लिए भी हमारे पास कुछ टाग्स होते हैं तो list जो होती है सबसे पहले वो un-ordered और ordered, दो type की list HTML के अंदर होती है, un-ordered list का मतलब है कि सिर्फ bullet points की form में हमारा जो है वो हमारे पास प्रिंट होकर आ रहा होगा और ordered यानि जिसे हमने 1, 2, 3, 4 कोई order दे दिया, कोई sequence दे दिया जिसकी form में वो डिस्पले हो रहे हैं इसमें हमारे roman numerals भी हो सकते हैं 1, 2, 3, and 4 या फिर हमारे पास A, B, C, D हम इस तरीके से भी डिस्पले करा सकते हैं तो यह होत यह होते हैं UL, UL stands for unordered list, अब unordered list को बनाने के लिए हमने टाग इसमाल कर लिया, उसके अंदर list का हर एक item को हम डिस्पले कराते हैं LI की help से, यहां पर LI stand करता है for list item, तो इस तरीके से एक list बनाते हैं, अपनी main के अंदर हम content लिख रहे होंगे, यहां पर बनाएंगे, UL से mango, तीसरा item हमारे पास आगया है, लीची, तो इसको कर लेते हैं save, तो जब भी हम list बनाएंगे, वो हमारे पास कुछ ऐसी बन कर आएगी, जिसमें bullet points की help से हमारे पास items जो हैं वो display हो रहे हैं, अब special चीज यह है कि list के अंदर कुछ कुछ attributes होते हैं, जिनकी मदद से हम इन bullet points को change कर सकते हैं, जैसे यहां पर जो bullet points हमारे लिए प्रिंट हुए हैं वो थोड़ से circular है, अगर हम चाहते हैं कि हम disc shape के उनको बनाना चाहते हैं, तो वो change करने के लिए हम अपने CSS के अंदर चाहें, तो इन bullets कौम square shape में कर सकते हैं, या फिर इनको हम triangle shape में कर सकते हैं, disc shape में क सकते हैं, तो यहां UL के अंदर जाके आप MDN references के अंदर जाएंगे, तो वहां पर जाके सारी information में मिल रही होगी, अब इस list के अंदर हम sublist भी बना सकते हैं, जैसे अगर मुझे Apple के बारे में information कुछ create करनी होगी, तो इसके अंदर हम एक और अपना sublist बनाएंगे, using another unordered list, जिसके अंदर सबसे पहला item हम लिखेंगे कि color जो है, Apple का color है red, और season में हम लिख सकते हैं, winters, same चीज हम कर सकते हैं mango के लिए, तो mango के लिए color में हम लिख देंगे, yellow and season में हम लिख देंगे, तो यहां क्या हुआ, एक list बनी और उसके अंदर color red और season winters करके, एक sublist आ गई है, mango के अंदर भी दो जो bullet points है, वो sublist के आगे हैं, तो list के अंदर एक और दूसरी list create करना भी possible है, अब next बात करते हैं, अपनी ordered list के अंदर जो हमारे items जिनको भी हम place करते हैं, वो सारे numbers के साथ आते हैं, जिसे मारे पास आएगा 1, Apple, या 2, mango, इसको कैसे लिखना है, simply same list के लिए यानि इस list को हम कर लेते हैं, copy, और इसको कर देते हैं, comment out, इसको कर दिया, paste, और सिर्फ un-ordered में, ul की जगे, ol कर देना है, तो ये ordered list बन जाएगी, और list items को same रखना है, तो इसको अगर save करें, तो ये 1 आ गया for apple, 2 आ गया for mango, 3 आ गया for leechy, तो 1, 2, 3 हमारे पास numbering हो गये, पर अंदर वाली list आप देखें, तो उसमें bullet points है, क्योंकि अंदर वाली list में अभी भी ul है, हमारे पास, उसको भी ordered बनाना है, तो उसमें भी चीजें जो है, वो हम लिख लेते हैं, ओ, इसको भी कर लेते हैं, से तो बाहर भी वाना गया है, अंदर भी वाना गया है, अब इ इसा होता है कि real life table हमें कुछ अपने website पर डिसफले करनी पर सकती है, हो सकता है कि आपकी जो websites है, वो colleges के बारे में information दे रही है, या J.E.Mains की, हमने काफी सारी website देखी हूंगी, जिसमें last year का J.E.Mains का score होता है, और साथ के साथ कितना percentile cut-off आने वाला है, या कितने marks पे कित अपने website पर अपने webpage पर डिस्पले करना चाहते है, तो वहां हम यूज करते है HTML tables का, HTML tables में हम majorly तीन चीजों की बात करेंगे, पहला tag इन में से है, टी आर, यानि table row tag, इसकी help से हम हर एक table के अंदर row जो है, वो create करते हैं, दूसरा है हमारा table data tag, जिसके अंदर table का जो हम header tag, जिसके अंदर हम table का header है, मतलब में उपर वाले columns का नाम की, इसके अंदर row number लिखे जाएंगे, इसके अंदर name लिखा जाएगा, इसके अंदर phone number लिखा जाएगा, वो वाली header वाली जो सबसे उपर वाली रोम बनाते है, उसको भी create कर सकते हैं, अब हम सबसे खास बात य बहुत सारे resources online available है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी है, अभी कि हम इतने सारे tags पढ़ हैं, इतने सारे याद कैसे रहेंगे, वो वाला pressure बिल्कुल नहीं लेना है, सिफ simply समझते जाने, बहुत laid-back हो के, बहुत easy going तरीके से, सिफ simply समझना है, इनमे से सबसे पहला है हमारा the table row, now in three tags को हम use किस तरीके से करते है, इनको कुछ इस तरीके से हम use कर रहे होते है, जैसे अगर right में हमें जो टेबल दिख रहे है, ऐसी हमें table बनानी हो, जिसमें हमारा header जो है वो है name और roll number और उसके अंदर डेटा हमने store करा दिया, अपना नाम और अपना roll number, तो उसको create हम करेंगे टेबल टैग की मदद से अभी सेमेंटिक टैग है क्यूंकि टेबल से मेत समझ आ रहे कि हमें एक टेबल क्रिेट करने वाले इसके अंदर सबसे पहली जो रो है मतलब यह वाली जुँरॉ है इतना हिस्सा इसको म reality कर रहे हैं अपने इस टीयार टाग की मदद से यह जो टीयार टाग है इसकी मदद से यह वाली रो क्रियेट हो रही है और यह जो टीयार टाग है इसकी मदद से दूसरे वाली टेबल रो क्रियेट हो रही है पहले वाली रो में हमने हेडर डिफाइंग किया आप ध्यान से देखेंगे तो देखते हैं हमारी जो लिस्ट है इसको कर लेते हैं comment out और फइनल 예 टेबल बनाते हैं टेबल हम ने बनाई इसके अंदर सबसे पहले बनाएंगे अपनी table row जिसके अंदर सबसे पहले बनाएंगे अपने अपने headats to store करने वाले हैं सबसे पहले तो नेम, उसके बाद हम स्टोर करने वाले हैं, दूसरा टेबल हेडर, विच इस हमारा रोल नमबर, अब सेम जो हमने टेबल रो बनाई है, इसकी जगे, हम क्या करेंगे, बनाएंगे एक और टेबल रो जिसके अंदर डेटा स्टोर होगा, यानि टेबल डेटा, सबसे पहले नेम नेम के नीचे हम लिखना चाहते हैं अपना नम, उसके बाद हमारे पास रहे था हमारा रोल नमबर, तो उसके नीचे भी लिख देंगे अपना रोल नमबर, इसको कर लेते हैं, यहां पर हलका साइस को स्पेस देते हैं, यह है टेबल, अब यह जो लेफ्ट साइड में हो सक तो यहां पर तेबल रो है उसके अंदर हमने अधर क्रिएट कर लिया उसके अंदर हमने टेबल डेटा इसको सेव कर रन करते हैं तो हमारे लिए एक टेबल आ गई अब टेबल की लाइन यह नहीं दिख रहे होंगी पर यह जो फॉर्माट है नेम रोल नमबर का अब जो फॉर करो मैं अनल इनाम लिए दान के लिए अंदर इस अफ्रीके लिए उसके यह नहीं रहल रख रहे होंगे जिसके अंदर एकप नाम हम तंक तरीके से तरीके यह लि जिए क्या नहीं सपures की साह और रगा ऑना यह लिए विए लिए of function. J.பोन — Com Outside लिखे हैं कि इसम लिखने जिए, फोटो नेछा कि देपने हो क只zd अ मैं नेकke फोटो के दा उसे है इसम का इन का taraf दैन संद कि निए अंधे का देटा मैं चै टेर महीं बारेा पोल्टों क oni भी इसका मका सब्सक़्क्स कर रहे हैं बस उसकी information तो इसके लिए हमें simply ऊपर एक caption tag को इस्तमाल करना पड़ता है तेबल के अंदर हम लिख देंगे caption और इसके अंदर caption हम लिख रहे होंगे student data तो इसको save कर ले अगर इस तरीके से हमारी table का caption हमारे लिए आ गया है अब table caption के अलावा हमारे पास दो और sections होते हैं दो और tags होते हैं जिनको हम टेबल में यूज कर सकते हैं इन में से सबसे पहला होता है हमारा table head और दूसरा होता है हमारा table body अब table head का काम होता है अगर इनका हमें इस्तेमाल करना हो यह भी वैसे लेयाउट के लिए यूज होते हैं तो इसके लिए हम यहां पर लिग देंगे T head और T head के अंदर आरा होगा हमारा header तक का part मतलब first row जो हमने आड की थी और उसके बाद शुरू हो जाती है हमारी T body T body के अंदर आरा होगा सारा का सारा हमारा data जो हमने T head की help से define किया है इसको कर लेते हैं save तो यहां पर visibly कोई changes नहीं दिख रहे पर अगर आप inspect करेंगे तो आपको changes दिखेंगे जैसे पता चलेगा कि यह जो individual है यह हमारे data है यह हमारी पूरी की पूरी table है अगर right में जाएं और एक section पे scroll करना चाहें जैसे table के अंदर जाकर अगर हमें सिफ table body देखने है तो इतना part highlight हो जाएगा अगर सिफ table head देखना है तो table head में हमारा table head यहां से start हो रहा है और उसके अंदर सारी की सारी चीजें है until our header next एक और attribute होता है table के अंदर जो कभी-कभी काफी काम आता है वो है call span का यानि column कितने बाकी columns तक span कर रहा है जैसे अगर हम चाहते हैं कि इन दोनों columns का नाम यहां पर अभी हमने इस column को नाम दिया है name इसको नाम दिया है पर हम इन दोनों columns का नाम बस information रखना जाते हैं तो हम क्या करेंगे हम यहां पर एक तो तरीका होता कि हम एक header ही अटा दे अधिए हमें एक सिम्पल हमने अगा इड़ लगाया जिसको नाम दे दिया इन्फरमेशन इसको अगर हम करते तो इंफरमेशन जो है हमारे सिर्फ फर्स्ट कॉल्म के ऊपर आता है लेकिन हम चाहते है यह इन्फरमेशन वाली जो वाल्यू है वह दो कॉल्म्स के बिल्कुल सेंटर में तो उस टाइम पर हम इस्तेमाल करते हैं call span का, call span क्या करेगा हमारे लिए, इसमें हम define कर देते हैं कितने columns की जगे, यह header हमारा लेने वाला है, तो इसमें हम लिख देते हैं 2, तो इस तरीके से अब यह जो information है, वो दोनों columns के उपर आ गया है, center में आ गया है, दोनों columns के उसने जगे ले लिए, तो जब भी हमें ऐसा कोई 2, 3 columns को merge करना हो, इस बेसिकली Excel sheet के अंदर कभी-कभी हम cells को merge कर देते हैं, कि 2, 3 cells पे same information, same column का नाम हम दे पाएं, उसी तरीके से table में जब merge करना होता है HTML में, तो हम call span का इस्तमाल करते हैं, next बात करते हैं, forms in HTML की, और इसको मैं कहूंगी कि सबसे important topic मुझे लगता है, जब भी हम Facebook जैसे platform पर जाते हैं, Instagram पर जाते हैं, Snapchat पर जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, तो शुरुआत में हमें क्या करना पड़ता है, साइन अप करना पड़ता है, या कभी भी login करना पड़ता है, तो हमें एक form दिखाई देता है, जिस form में हमें एक जाते हैं, तो यूजर नेम पर जाते हैं, प्ल नेम, फोन नंबर भाकी सारी चीज़ें अड़नी परते हैं, जीमेल डालनी परते हैं, तो इस तरीकी के जो forms है, ये सारे के सारे forms HTML में create हैं, तो forms को HTML में create करने के लिए हमें यूज करना पड़ता है, अपने form टाग का, त इसमें आप अपनी चोड़ सकते हैं, कि मुझे कोई कर लो मुझे आपका समान खरीदना इस तरीके की चीज़ें, अब form का यूज किया जाता है, form tag के लिए, form tag का इस्तिमाल किया जाता है, form को create करने के लिए, तो ऊपर डालते हैं, हम अपना opening tag form, नीचे डालते हैं, closing tag, और जो या तो उसको process करेगी, या वो form का data किसी back-end file के पास जा सकता है, अब यहां पे मैने PHP का example लिए, मतलब back-end file के पास वो form का data जा रहा है, यह file का मने नाम दे दिया, अभी के लिए action हमाले लिए इतना relevant नहीं है, basically हम बस form डिजाइन करना सीख रहे हैं, उसका data कहा जा रहा अब form के अंदर हमें कोई action डालना पड़ेगा, action में अभी के लिए डाल देते हैं कि कोई हमारी action.php नाम के एक file होगी, जो इस form के data को process कर रही होगी, कि आपने login किया है, तो सारी information आपने डाली है, क्या sign up कर रहे हैं, कि आपको login करना है, तो सारा अपने username और password सही डालाई होती है, अभी के लिए वो काम करना हमारा concern है, हमें बनाना है simple form को, तो form को हम इस तरीके से कुछ डिफाइन करते हैं, अब form के अंदर हम different different elements का जो है, इस्तमाल करते हैं, कभी-कभी ऐसे भी form होते हैं, जिसके अंदर हमें कुछ अपनी email ID टाइप करनी होती है, कभी-कभी को कोई option हमें select करना होते है, अगर अपनी Google Forms चलाए हो अभी online semesters के ताइम पर कोई option हमें टिक करने होते हैं, या फिर कोई button को हमें क्लिक करना होते है, तो काफी सारी चीजे होती है, इन में से सबसे पहले बात करते हैं, पहले form element की जिसका नाम है input, input को कुछ हम इस तरीके से है, input tag इसको कहा जाता है, जिसके अंदर type हमारा होगा text, यानि कुछ text ये input लेगा, और placeholder यानि इसके अंदर पहले से क्या लिखा होगा, इसको लिख कर देखेंगे तो बेटर समझ में आएगा, बना लेते हैं, input, input के अंदर type हम दे देते हैं, text, text हमने type दिया, placeholder लिख लि लिखा है, type something here, तो जो भी placeholder के अंदर value होती है, placeholder का English में मतलब होता है कि यहाँ पर कोई चीज है, जो आप कुछ नहीं लिखेंगे तो वो चीज लिखी होगी, जैसे type something here के अंदर में अपना नाम लिख दो तो पीछ वाले जो background text हो चला जाएगा, तो जब भी हमें background में क अध्धा 123456 इस तरीके से, मान लिजे हम एक और input बना लेते हैं, तो form के अंदर एक तो input बना लेते हैं अपने username का, कि अपना username एंटर कर दो, एक input बनाते हैं अपना password का, कि यहाँ पर हमें enter करना है password, और इसमें type के है, इसमें type भी ना password दे लेते हैं, कर लेते हैं, सेफ, अब यहाँ पर यूजर नेम के अंदर, तो हम एंटर कर रहे हैं अपना username, अब पासवर्ड के अंदर क्या एंटर करेंगे, पासवर्ड के अंदर जो भी हम एंटर करेंगे, वो देखें, डॉट्स की फॉर्म में डिस्पले हो रहा है, और हम देखी नहीं पाएंगे कि वो हम क्या चीज़ एंटर कर रहे हैं, तो इस तरीके से जब भी इंपुट में पासवर्ड लेना होता है, हम टाइप उसका पासवर्ड डिफाइन कर सकते हैं, टेक्स डिफाइन करेंगे, तो प्रेस होंगी, पर आक्शली वो बुलेट पॉइंट की फॉर्म में आएगा, तो कि क्या चीज़ स्क्रीन पर टाइप हो रही है, अब यह हमने इंपुट के दो टाइप लेह हैं, टेक्स और पासवर्ड, नेक्स बात करते हैं, लेबल क्या काम करते हैं, हमारे फॉर्म के अंदर लेबल के दो यूज़ होते हैं, मतलब किसी भी इंपुट के ऊपर हम एक ले अब लेबल के दो फाइदे होते हैं, जिन में सबसे पहला फाइदा होता है कि जो भी हमारे स्क्रीन रीडर यूज़र्स होते हैं, मतलब हो सकता है हमारी वेबसाइट को यूज़ करने वाले कुछ लोग जो है विजुली इंपेर हो उनकी आई साइट खराब है या वो लेबस यहां पर हेल्प करते हैं कि उन स्क्रीन रीडर यूज़र्स के लिए हमारे पास पहले से ही उनको बोल कर बता दिया जाता है कि यहां पर एक चेक बॉक्स है यहां पर बटन है यहां पर एक फील्ड है जिसके अंदर आपको अपना यूजर नेम टाइप करना है यहा यहां पर लेबस जो है काफी जादा हेल्प करते हैं एक और जगे है लेबस हमें काफी हल्प करते हैं वो होते हैं हमारे रेडियो बटन रेडियो बटन यानि वो बटन जिनमें आप चॉईस में एक ही सिलेक्ट कर सकते हैं उस तरीके के बटन को यूजरी रेडियो बटन को कैसे define करते हैं, जैसे हम एक और input का type यहां पर ले ले लेंगे और type में हम लिख देंगे radio, अब यहां पर हमें placeholder लिखने की जरूरत नहीं है, यहां पर हम दो attributes define करेंगे, इनमें से सबसे पहला attribute है कि class 11th और दूसरा attribute है name, और यहां पर हम लिख देंगे class 11th, सेम तरीके से हम एक और radio button बना सकते हैं, यह radio button क्या होगा, यह represent करेंगा class 12th को, इसके अंदर लिखेंगे class 12th, इसके अंदर आप notice करेंगे, हमने नाम जो दोनों को same दिया है, अब same करेंगे, मतलब multiple options के लिए नहीं होते हैं, जैसे आपके जही मेंस के test होते हैं, तो उसमें multiple options, अगर नहीं हो तो उसके अंदर एक यह नहीं जाता हमेशा value जाती है, तो value के अंदर अगर आप लिखेंगे class 10th, और आपने प्रिंट करवाए class 11th, तो यहां तो class 11th का बच्चा class 11th पर टिक करेगा, लेकिन हमारे जो back end के पास information जाएगी, वो class 10th की जाएगी, इसलिए हमेशा value और जो हम प्रिंट करवा रहे ह वो सिंक में होना चाहिए, क्योंकि यूजर को यह value नहीं दिखती और back end को यह वाला हमारे जो प्रिंट करवारे ही यूजर को यह वाली value नहीं दिखती तो इन दो चीजों का ध्यान रखना है, तो radio buttons के अंदर similar चीज जो है वही कर सकते हैं, अब इन दोनो radio buttons को हम एक लेव buttons बना सकते हैं, एक class 11th का, दूसरा भी class 11th का बना सकते हैं, पर अगर हम उनको अलग-अलग IDs देते हैं, तो radio buttons अलग-अलग हो जाएंगे, तो ID देने के लिए इसको दे देते हैं, मान लीजे, ID 1, या इसकी ID हम 101 भी रख सकते हैं, और इसकी ID हम रख सकते हैं, 102, तो यहां प तो यह form के अंदर दो हमारी labels आ गए, एक हो गया 101, एक हो गया 102, अब label का फाइदा यह हुआ कि आप अगर class 11th पर भी click करेंगे, तो भी वो टिक हो जाएगा, class 12th पर भी टिक करेंगे, तो भी वो टिक हो जाएगा, लेकिन जब तक label exist नहीं करते थे, जैसे अगर मैं इसको क कर लूँ copy और control Z, तो इस case में हमारे पास एक भी label जो थे, वो नहीं था, अब इस code को अगर मैं सेव करूँ, तो अब मैं यहां क्लिक कर रही हूं, तो कुछ हो नहीं रहा, मतलब बटन जो है काम नहीं कर रहे, तो लेबल का फाइदा यह होता है, कि जब भी हमारे पास सेम नहीं होता है, मतलब नेम हमने सेम रख दिया है, दोनों अपने इंपुट का रेडियो बाटन का, तो हमारे पास यह फंक्शनालिटी आ जाती है, कि टेक्स्ट पर भी हम क्लिक करें, मतलब इसको सेव करके, टेक्स्ट पर भी क्लिक करें, तो भी रेडियो बाटन टिक हो जा उन cases में यह वाली जो functionality लेबल वाली वह बहुत फाइदे मंद होती है तो यह फाइदा होता है same name देने का दोनों को अब यहां थोड़ी फिसी फॉर्माटिंग कर लेते हैं इन labels को अब next line में ले आते हैं next line में हर जो option है वो हमारे पास अगया है यहां पर भी एक next line ले आते हैं तो फॉर्म हमारा कुछ ऐसा दिख रहा होगा जिसमें हमारे पास पहले यूजर नेम होगा फिर पासवर्ड होगा फिर हम अपनी क्लास जो है वो चूज कर सकते हैं इन फाक्ट यहां पर दो नेक्स ला अब ही हमने बात किया कि ID क्या होती है अब एक बार बात कर लेते हैं कि एक element के लिए attribute class का क्या मतलब है अब हम किसी भी element को एक साथ एक class assign कर सकते हैं और एक ID assign कर सकते हैं class assign कर सकते हैं और एक ID assign कर सकते हैं अब इन पांच बच्चों को कैसे हम differentiate करेंगे, इनको हम दे देंगे एक ID, इसकी ID 1 है, इसकी ID 2 है, 3 है, 4 है, और 5 है, और दूसरे ग्रूप के बच्चों की ID क्या है, दूसरे ग्रूप में मान लीजे, 4 बच्चे हैं, और इनकी भी अपनी एक ID है, 1, 2, 3, 4, तो अगर एक साथ ये बच्चों की जगे, अगर मान लीजे, हमने buttons डिफाइन किये, और हम चाहते हैं, सारे buttons का color जो हो green हो, तो individually हम इन सारे buttons को green color देने की ज़ुरत नहीं है, हम क्या कर सकते हैं, इस पूरे group को green color assign कर सकते हैं, या इस पूरे group 2 को blue color assign कर सकते हैं, तो इसको ये हमारा पूरा एक house का color हो सकता है, ये हमारे house के members हो सकते हैं, और इस तरीके से, जब information group के elements के लिए करनी है, तो वहाँ पे group का नाम, यानि class का नाम दे देते हैं, और जब individual को हमें देखना है, कि इस particular बच्चे के लिए, मुझे ID card जो है, उनका चेक करना है, तो हम बस इस इसका ID1 और ये class है, इसकी group1, दूसरा div है, इसकी idea ID2 class है, इसका group1, यानि यहाँ पर क्या case हो रहा है, यह एक पूरा का पूरा div है, जिसका नाम हमने दे दिया है, आईडी 1, और ये दूसरा div है, जिसको नाम हमने दे दिया है, ID2, अब ये जो दोनो divs हैं, ये दोनो same group के अंदर है और उस group का नाम है group 1, तो इस तरीके का कुछ केस हो रहा है जब भी हम groups or classes की बात करते हैं, next बात करते हैं, checkboxes की, हो सकता है कभी-कभी हमें ऐसे option देने हो, जिसमें आप multiple चीजें जो है, select कर सकते हैं, वहाँ पे radio math के लिए label बना लेते हैं, तो इसमें हम लिख देंगे input, यहां पर जो type है, वो type बन रहा होगा हमारा checkbox, checkbox के अंदर value क्या देंगे, value इसमें दे देते हैं math, और इसमें name हम दे देंगे, subject, और id हम इसको दे सकते हैं, id कब काम आईगी, id बाकेंड के काम आईगी, अभी हमारे बाकेंड के काम कैसे आईगी, बाकेंड कर पाएगा, कि 5 में से जितने checkbox टिक हुए है, उन सब की individual id क्या है, तो आप इस तरीकी की functionality बना सकते हैं, कि जो भी checkbox टिक हो, उसके ऊपर एक green कलर आजाए, या उसके ऊपर एक blue कलर आजाए, उस तरीके की चीजे हम कर सकते हैं, ज 4 checkboxes बना लेते हैं, चार subject का बना लेते हैं, physics, phy और subject में लिख देते हैं, physics, इसको इध डिफरेंट और थाची के तो three देते हैं, four देते हैं, तो छेकशे हमारी कुछ इस तरीके से दिस्पले होंगे, जिनमें से हम multiple को जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, अब इसकी फॉर्माट के लिए थोड़ा सा next line दे देते हैं हर किसी को similar formatting के लिए उपर भी एक बार अड़ कर देते हैं कि select your class तो हमारा फॉर्म कुछ ऐसा दिखेगा जिसके अंदर उपर हमारे पास यूजरनेम और पासवर्ड बरने की जगे जाएगी नीचे हम अपनी class कर सकते हैं फाइनली यहां पर चेक बॉक्स आगे अपने फेवरेट सब्जेक्स हमें सेलेक करने हैं तो हम सेलेक कर लेंगे math, chemistry, maybe physics या अगर आपको मजा रहा है अब ही HTML सीखते हो तो समें computer science भी टिक कर लो तो इस तरीके से हम सब को भी टिक कर सकते हैं तो जब भी multiple options को सेलेक कराना हूँ तो अब हम यूस करते हैं इस्तमाल करते हैं अपने checkboxes का next बात करते हैं text area की कभी-कभी हम चाहते हैं कि हम जो है कुछ text जो है उसको यूजर से input ले मतलब हम उसे कुछ area दे जिसमें वो सिफ कुछ चीजें हमारे बारे में कुछ line लिक पाएं जैसे इसका example होता करें इसको फॉर्म के अंदर last में बनाते हैं एक text area और इसके अंदर सबसे पहले नाम इसको दे देते हैं नाम हम देने वाले इसको feedback इसकी ID दे सकते हैं ID 101 और इसमें हम placeholder डाल सकते हैं यह जो text area यह बहुत similar है तो हमें इसका थोड़ा सा अलग यूज है तो हमें यह प्रॉपर लेबल्स प्रॉपर जो टैग्स है उनका इस्तमाल करना चाहिए तो placeholder में डाल देंगे please give your valuable feedback here तो वो valuable feedback जो है हम text area में लिख लेंगे और यहां पे डाल देंगे feedback यहां पे बी कुछ line breaks डाल देते हैं तो यह हमारा form आगे जिसमें एंड में हम feedback दे पारें हाई मतलब अल्रेडी उसमें कुछ-कुछ पहले से लिखा होगा इसको हम हटा सकते हैं तो यह हमारे पास प्लेस हमारा प्लेस ओल्डर आगे अब यहां हम लिख सकते हैं इस वाज नाइस फॉर्म थैंक्यू वरी मच फोर इस इंफो अब हम चाहते हैं यह थोड़ा सा बड़ा हो जाए तो इसमें हम हाई या विथ वगएर भी डाल सकते हैं तो इसकी हाई हम लिख देते हैं तो हम लिखते जा सकते हैं मतलब कुछ भी लिख सकते हैं तक हमारे पास पेस आजाएगी इन फाक्त हम कॉलम्स भी बढ़ा सकते हैं जितने मर्जी चाहें तो इस तरीके से बड़ा जो फीडबाक फॉर्म हमें मिल जाएगा तो इसे हम डिफाइन करते हैं अपने टेक्स अरिया उसकी कोई ID दे सकते हैं और उसके अंदर दे सकते हैं different different options for our drop down इसको भी लिखकर देखते हैं यहां feedback से पहले इसको लिखकर देखेंगे सबसे पहले लिखेंगे select name is equal to city तो इसके अंदर सबसे पहला जो हम option देने वाले हैं उसमें value हमारे पास आजाएगी सबसे पहली value दे देते हैं Delhi तो इसके अंदर लिख देंगे Delhi अब similar और ज्यादा हम options दे सकते हैं जिसे यहां पर हम दे सकते हैं Bangalore यहां दे सकते हैं हम पुने तो सारे के सारे options जो हैं हमारे लिख आ जाएंगे तो यह जो feedback तो हम notice करेंगे तो form के अंदर यह वाला drop down आ गया जिसमें हम कोई जो है सिलेक्ट कर सकते हैं अपनी मर्जी से जो भी city हमें चाहिए तो इस तरीके से हम सिलेक्ट कर सकते हैं अपने drop down की help से भी अब इस form को format करके क्या करेंगे थोड़ा सा और सुंदर बना लेगे जैसे इस form में spacing थोड़ी सी हमारी खराब है spacing ठीक करने के लिए सबसे पहले registration form in fact h1 जो है थोड़ी सी main हो जाएगी तो h4 तक try करते हैं तो यह registration form हमारी लिए आ गया उसमें username लिख सकते हैं पासवर्ड लिख सकते हैं अब select your class के बाद जो हमने lines डाली हैं उनको ना डालें तो अपनी class हम यह से select कर सकते हैं फिर select कर सकते हैं अपने favorite subjects को finally फिर कर सकते है हमें select अपनी city तो यह city के ऊपर लिख देंगे select your city and feedback में हम इस चीज को कर देते हैं तो पूरा का पूरा फॉर्म जो हमारे लिए design होकर गया है जिसमें ऊपर काफी सारी चीजे हैं हमने इसको अच्छे से format भी कर दिया है अब लास्ट में एक और input type हम discuss कर लेते हैं इसको हम क हमारा form submit हो जाएगा मतलब उसमें information हम add कर पाएंगे और information को हम submit कर आएंगे अपने form को पूरा मने भर लिया और उसको अब कर देंगे submit तो इसको भी next line में लिया इस बटन को पर submit करने के बाद यह में दिखा है क्लिक करने के बाद की action.php को यह get नहीं कर पा रहा है मतलब action. .php हमारे लिए एक्जिस्ट नहीं करती है क्योंकि उसको हमने बनाया ही नहीं है पर लॉजिकली होगा जब हमारी पूरी वेबसाइट सेट अप जाती है कि यह फॉर्म से सारा का सारा डेटा लिया जाएगा और वह action.php को या action.js को या जो भी हम फाईल यूज कर रहे हैं इस फाईल में डेटा भीज रहे हैं उस फाईल को completely यह डेटा ट्रांसफर हो जाएगा और फिर उस फाईल में जो जो चीजें है इस डेटा के साफसे की डेटा बेस में स्टोर करना है या स्टूडेंट को कुछ दिखाना है वह सारी चीजें हो रही होंगी पर इस तरीके से पूरा का पूरा फॉर्म हमने एक डिजाइन कर लिया है नेक्स बात करते हैं एक और इंपॉर्टेंट टाग की जिसका नाम है आइफ्रेम टाग का काम होता है कि एक वेबसाइट के अंदर मानी जब दूसरी वेबसाइट दिखानी हो तो वह कैसे दिखाएंगे उसके लिए हैं इस्तेमाल करते हैं आईफ्रेम टाग का तो शो वेबसाइट इंसाइड वेबसाइट इफ्रेम टाग कुछ ऑनका की तरह होता है उन लिए ख सूर्च टाग जिसमें हमकोई लिंक डाहते हैं जैसे अगर मैं यूट्यूब पर जाहूं जिसके अंदर मैं सर्च करूं फॉ और जावा, तो जो फॉर्स्ट वीडियो आ रही है, इस पर हम कर लेते हैं, क्लिक और इसको शेयर कर देते हैं, शेयर करने के बाद क्या करेंगे, यहां पर एक एंबेड का ओप्शन आएगा, इस एंबेड के ओप्शन पर जाएंगे, और यह राइट में क्या करेंगा, हमारे करेंगे अपने पेज पर, वो पूरा का पूरा आइफ्रेम वाला जो भी टाग के अंदर सारी इंफिमेशन थी, इसको कॉपी कर ले पाएं, इसके अंदर अभी इंपोर्टन चीज यह है, कि हमने आइफ्रेम लिखा हुआ है, विट थाइट यहां पर डिफाइन की है, सोर् जिसमें आप शोर्स दाल रहे हैं, गूगल डॉट कॉम का, तो इसको अगर सेव करें, तो यह वाली चीज काम नहीं करेंगी, यहां और यहां नहीं करती जैसे अगर आप अपनी एफ्रेम क्रिएट करने की कोश़श करें, जिसमें आप सोर्स डाल रहे हैं, Google.com का Google.com का, तो इसको अगर सेफ करें, तो यह वाली चीज काम नहीं करेगी, यहां लिखा आगया, हैं उनसे बचाने के लिए काफी लोग जो है, स्टेप्स लेते हैं, पर अगर हम कुछ और करना चाहिए, मान लीजे, हम MDN की ही website जो है, उसको हम दिखाना जा रहे हैं, तो यहां पे हम बस link को कर देंगे replace, और आएंगे अपने page पर, तो यहां MDN भी allow नहीं करता, पर जैसे Wikipedia का हम एक्जाम्पल लें, तो यह Wikipedia पूरा का पूरा हमारी website के ऊपर खुल गया है, यहां पे height and width जो है, थोड़ी सी छोटी पढ़ रही है, तो इसको next line में ले आते हैं, और क्या करते हैं, इसके ले भी height and width सेट कर देते हैं, सेम, तो क्या हुआ, यह पूरा Wikipedia आप देखेंगे, फंक्शनल है और यह पूरा, यहां पे आप सर्च करना चाहिए कि मान लीजे हमें HTML के बारे में सर्च करना है, तो वो सारी की सारी functionalities जो है आपकी website के उपर ही चल रही होंगी, पर internally विकीपीडिया काम कर रहे हैं, पर वो सारक आप अपनी website के उपर डिस्पले कर आप आ पा रहे हैं, अब जो professional level websites होती हैं, वो usually mostly prevent कर रही होती हैं इस चीज को, like this is my favorite tag iframe मुझे काफी कूल लगता है personally next time बात कर रहे हूंगे video tag की जसे मुने photos दिखाई, photos को मने relative url से भी दिखाया, absolute url से भी दिखाया वैसे ही हम videos को भी दिखा सकते हैं अपनी website के उपर और उसके लिए जो हम use करते हैं tag उसको कहते है video tag video tag के अंदर simply लिखेंगे src जिसके अंदर अपनी video का हम लिंक डाल देंगे यह तो एक relative link है हम चाहें तो relative की जगे absolute url भी दाल सकते हैं तो उसको भी एक बार करके देखते हैं लिख देंगे video src is equal to यहां पर same youtube video का हम link जो है वो कॉपी कर लेते हैं तो same link हम डाल दिया है my video करके तो अपने आइफ्रेम को हम कर लेते हैं comment out और नीचे लिखते है video tag को तो video को यूज करने के लिए यहां लिखेंगे video यहां लिख सकते हैं my video अब यहां कोई src हमें डालना पड़ेगा तो उसके लिए सबसे पहले तो अपनी फाइल के अंदर एक video को आड़ कर लेते हैं एक screen recording को यहां पर आड़ कर लेते हैं इस folder के अंदर and कर देते हैं इसको rename my video यहां लिखते थे हैं slash my video.mov .mov इसका extension इसको कर लेते हैं save and अब जाकर अगर हम देखेंगे तो हमारे लिए बड़ी से video खुल गई है अब इसमें भी हम width and height एक बार set कर लेते हैं ताकि सही frame में चीजें आ रही हूं save and इस छोटे से इसके अंदर हमारी video जो है खुल गई है पर हम इसको play नहीं कर पा रहे हैं मतलब video को हम प्ले नहीं कर पाएं this is a screen recording video तो इसको play करने के लिए हमें यहां कुछ-कुछ हम attributes का इस्तवाल कर सकते हैं जिनमें से सबसे पहला attribute है हमारा controls अब video के सारे controls दिखाने के लिए हमें यहां पर tag के अंदर लिखना पड़ता है controls तो क्या होगा अब हम इस video को play कर पा रहे हैं इस video में हम sound जो है उसको on-off कर पाएंगे इसको full screen कर सकते हैं और इसको download भी कर सकते हैं although picture in picture कर सकते हैं तो इस तरीके का कुछ format आपको YouTube पे भी दिखता है तो इस तरीके से हम अपनी video को भी different तरीके से control कर सकते हैं साथ में और भी काफी सारे option होते हैं जिसे loop अप कर दें अ इस video automatically दुबारा से शुरू हो जाएगी यानि लूप में लूप में अगर आपको वीडियो चलानी है तो वह आप कर सकते हैं यह लूप में नहीं चलानी आप चाहते हैं यह और अटो प्ले हो जाएगी पूरी वीडियो पर आटो प्ले यूशली नहीं करना होता है क्योंकि आपके यूजर के पास अगर बहुत कम डेटा है वो बहुत कम बैंडविट के साथ हैं बहुत खराब इंटरेट की सिचुएशन में तो सिचुएशन में बहुत सारा इंटरेट उनका खर्च हो सकता है अगर आपकी वीडियो आटो प्ले होती ही रहती है तूसरी सिचुएट लिएख लावा हमारे पास है इतわかло है निमेर में बहुत की साथ गुद के पते हम के साथ हीएट और विट के भी विडियो पी सेट कर सकते हं कितने अग। हमार्य वीडियो पास आपने को क्या इससे हम अपनी को कॉंड आपके गारमन कल निया अगर आप HTML कोई कोड लिखने जाएंगे तो आगे पीछे करके आपको इतनी ही चीज़ें हैं जो पता होनी शही है जो आपको आनी चाहिए और किसी भी प्रोग्रामर को इतनी चीज़ें आती हैं इन फाक्ट इसे भी कम आते हैं मुस्ली लोग गूगल करकर के जो चीज़ें टाग्स अट्रिब्यूट्स इंपोर्टन भूल जाते हैं वो बार बार रिफ्रेश करते हैं मेरी को अब यहां पर एसाइमेंट प्रोजेक्ट वन के लिए यह है कि एड़ कॉन्टाक्ट मी पेज खरने घ्टॉट्फोलिट इस फार्म डिजाइन करना है तो अपने पॉर्टफोलियों के अंदर एक कॉन्टाक्ट मी के लिए फॉर्म बनाएं है जिसमें लोग जो है पनी इमेल आइडिया हमें चोड़ सकते हैं उसमें पना नाम छोड़ सकते हैं क्या उनके क्षुरी है ए क्या कोई help मांग रहा है हमारे college का junior उस तरही की information डाल सकते हैं contact me का हमें form डिजाइन करना है इसके अलावा एक और project 2 का idea है कि आपको एक website बनानी है resources के लिए for college students जिसमें सबसे पहले तो website का एक sign up form हम डिजाइन कर रहे होंगे उसके अलावा हम links add कर सकते हैं i-frame add कर सकते हैं coding videos का तो coding videos के हम चीजें जो है add करते हैं आप अपना college channel को refer कर सकते हैं उनकी कुछ video आप डाल देंगे और उससे पहले एक sign up होगा फिर बच्चे जो हैं जाकर different and different coding videos को देख सकते हैं साथ के साथ एक table बनानी है home page पर जिसमें क्या होगा different different topics जो आपकी website कवर करी है students के लिए उनको आप दिखा रहे होंगे अपने home page के उपर तो यह थोड़ा सा resource library type आप एक project बना सकते हैं इसको अपने mini project की तरह आप कर सकते हैं इसमें actually अगर आप css javascript बाकेंड सीख लेते हैं तो यह पूरा अपूरा आपका full-on major project बन जाता है जो रिखने के लिए अच्छा है कि आपको basic concept सारे के सारे आते हैं अब html सीख लिया है हमने काफी अच्छे दरीके से pro level तक तो इसके बाद next step यह होता है कि हम css सीखते हैं यादि कास्केटिंग स्टाइल शीच और रुसके बाद जावास्क्रिप को एंद फाइन अगर अगर चाहते हैं कि हम एक css का one shot लेकर आए तो उसके बारे में आप को notes और code दोनों दिये होंगे आज के लिए इतना ही मिलता है next video में till then keep learning and keep exploring